capital smart city 2018 में लॉन्च हुआ। Capital smart city overseas east में, जिसका पुराना नाम ओवरसीज़ वन था, जनवरी 2024 से लेके मार्च 2024 तक इस पूरे कैटलॉग वीडियो में, कंबाइंड वीडियो में आपको तमाम सेक्टर्स की अपडेट डेवलपमेंट स्टेटस पता चल जाएगा कि ओवरऑल डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है from sector A till sector K। इसके साथ साथ जो बाकी डेवलपमेंट हो रही है जिसमें विलास भी बन रहे हैं, या ओवरऑल आप अगर Overseas East में ऑलरेडी इन्वेस्ट कर चुके हैं या आगे जाके इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। इस वीडियो में तमाम सेक्टर्स के लिए अलहदा नीचे टाइमलाइन दे दी गई है। अगर आप किसी स्पेसिफिक सेक्टर की वीडियो देखना चाहते हैं तो जाकर टाइमलाइन पर क्लिक करके वो भी देख सकते हैं। ओवरऑल ये जो वीडियो होगी ये कैटलॉग होगा कि स्टार्टिंग से लेके अब तक यानी मार्च 2024 तक डेवलपमेंट क्या हुई है Overseas East में। इस वक्त अपनी स्क्रीन पर Sector A में बनने वाले स्ट्रीट फोर पे जो दो कनाल के विलाज हैं जिनको कंपनी की तरफ से 2020 में लॉन्च किया गया था उसकी फुटेज देख रहे हैं। और ये बिल्कुल एडजस्टेंट स्ट्रीट बनती है जिसका नाम है पार्क पार्क रोड, और लेफ्ट साइड पे पार्क रोड ईस्ट और पार्क रोड वेस्ट बनते हैं जिसमें Sector A और सेक्टर के को डिवाइड करते हैं। अच्छी बात इस लीनियर पार्क रोड की ये है कि इन दोनों रोड्स के दरमियान में सेंटर में जो एरिया था जिसको लीनियर पार्क के लिए डेडिकेट किया गया था, ये स्कूल से बिल्कुल एडजस्टेंट था, यानी स्कूल के प्रीमिसेस के बिल्कुल सामने था। तो इसलिए सोसाइटी ने वहाँ पे तीन ग्राउंड्स बना दिए हैं। एक बच्चों के खेलने के लिए क्रिकेट ग्राउंड है, एक बास्केटबॉल कोर्ट है और तीसरा स्केटिंग रिंक है जिसको सोसाइटी की तरफ से अभी जो है फिनिशिंग के काम का आगाज़ किया जा रहा है। लेफ्ट साइड में जो के ब्लॉक की मेन रोड है, जो पार्क रोड है के ब्लॉक की, उस पर एक घर में फैमिली शिफ्ट भी हो गई और वहाँ पर वो रेजिडेंट हैं। ये मेंबर ने खुद अपनी चॉइस से कंस्ट्रक्ट किया घर, अपनी मर्ज़ी से बनाया है और ख़ुद वो यहाँ पर मूव कर गए हैं और सोसाइटी की तरफ से उन्हें ट्वेंटी फोर आवर सिक्योरिटी भी प्रोवाइड की जा रही है। दूसरी बात Overseas East की अच्छी है जो अभी रिसेंट डेज़ में तकरीबन लास्ट वन मंथ मंथ के दौरान एक इवेंट हुआ है, वो ये है कि Overseas East को चारों तरफ से कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है, यानी पूरे ब्लॉक को फेंसिंग कर दी गई है। ब्लॉक के अंदर जाने और आने के हार्डली दो या तीन रास्ते हैं, इनके अलावा ब्लॉक में एंट्रेंस नहीं ले सकते और उन रस्तों पे भी डेफिनेटली सोसाइटी की तरफ से ट्वेंटी फोर आवर गार्ड जो है अवेलेबल होते हैं और पेट्रोलिंग के लिए साइट में रूटीन में जो गार्ड्स हैं वो वहाँ पर घूमते रहते हैं। तो ये सिक्योरिटी का सिस्टम है Overseas East में, क्योंकि यहाँ पर तकरीबन नाइन्टी परसेंट एरिया डेवलप्ड है और पोजेशनेबल है और यहाँ पे बहुत सारे विलाज हैं जो मुकम्मल हो चुके हैं और बहुत सारे विलाज ग्रे स्ट्रक्चर में हैं। तो अभी 2024 में सोसाइटी की तरफ से ये कोशिश होगी कि यहाँ पे मैक्सिमम रेजिडेंट्स को जो है आबाद किया जाए। अगर हम Overseas East Sector A से एडजस्टेंट बिल्कुल देखें तो आपको जामिया मॉस्क नज़र आती है, इसके अलावा सेल्स गैलरी और बैक साइड पे आपको हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक भी नज़र आता है। Overseas East Sector A की अच्छी बात यह है कि ये एडजस्टेंट टू गोल्फ कोर्स है और गोल्फ कोर्स और Sector A के दरमियान सिर्फ एक रोड है जिसे एक्सेस वन रोड कहते हैं, जिसकी विड्थ वन एटी फीट है। उसके बिल्कुल साथ गोल्फ कोर्स ही एंट्रेंस पॉइंट बनता है। गोल्फ कोर्स के दो एंट्रेंस पॉइंट हैं, एक है आपका चार सौ फुट रोड से और एक इस रोड से एंट्रेंस पॉइंट है। तो यहाँ पे गोल्फ कोर्स से एडजस्टेंट जो हैमिल्टन हिल्स विला बनाए जाएंगे वो भी एक रोड के फासले पे हैं। तो टेक्निकली ये एरिया काफ़ी ज़्यादा पॉश एरिया बनता है क्योंकि इसकी सराउंडिंग में 360 डिग्री में जो भी प्रॉपर्टीज़ बनाई जा रही हैं capital smart city की तरफ से, वो प्रॉपर्टीज़ काफ़ी ज़्यादा हाई एंड और काफ़ी ज़्यादा पॉश प्रॉपर्टीज़ होंगी। एग्जाम्पल के तौर पर हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक में सोसाइटी ने दस करोड़ रुपये का कनाल का विला लॉन्च किया। तो अभी यहाँ पर अगर किसी के पास Sector A में दस दस मरला के दो प्लॉट हैं, कनाल का प्लॉट बनता है, हार्डली वो इस टाइम मार्केट वैल्यू रखता है एक करोड़ के आसपास, एक करोड़ पाँच, एक करोड़ सात लाख के आसपास। उस वैल्यू के मुताबिक अगर आप कंस्ट्रक्शन करते हैं, कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट मिला के आज की डेट में जो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट बनती है, सब कुछ मिला के आपको तकरीबन साढ़े पाँच करोड़ का घर पड़ता है कनाल का। तो आपका रोड के दूसरी तरफ दस करोड़ घर है और आपका पाँच साढ़े पाँच करोड़ घर है, तो उस लिहाज से फिजिबिलिटी बहुत अच्छी बनती है Sector A में प्लॉट्स की। इसके साथ अगर हम देखें अल्टरनेटिव साइड पे गोल्फ कोर्स के अंदर जो दो दो कनाल और चार चार कनाल के विलाज ऑफर किए जाएंगे आगे, जिनमें पच्चीस करोड़ रुपए का तो जो eight thousand four hundred square feet के साथ चार कनाल का विला होगा वो भी अवेलेबल होगा। तो उस लिहाज से उसकी काफ़ी अच्छी लोकेशन बनती है। अभी जो आप एरिया देख रहे हैं ये बेसिकली कमर्शियल रोड है और ये लीनियर पार्क के सामने है और स्कूल के बिल्कुल सामने है और यहाँ पे कमर्शियल प्लॉट्स पे भी डिगिंग स्टार्ट हो गई है। सोसाइटी की तरफ से यहाँ पे जो मेंबर्स ने पोजेशन अप्लाई किया है, मेरा ख्याल है कि आने वाले दिनों में यहाँ पे कंस्ट्रक्शन कमर्शियल की कंस्ट्रक्शन भी काफ़ी तेज़ी से आपको नज़र आएगी। Sector A में जिन कमर्शियल प्लॉट्स पे भी डिगिंग हो रही है, ये commercial plot basically sector A के अंदर जो क्लास थ्री मार्केट है या सी मार्केट जिसे कहते हैं आमतौर पे, जो सेक्टर के अंदर की मार्केट होती है जहाँ पे आपको डेली अम्यूनिटीज़ के लिए जैसे तंदूर हो गया, जैसे सब्ज़ी की शॉप हो गई, जैसे कैश एंड कैरी हो गई या बेसिक ग्रॉसरी स्टोर हो गया, वो शॉप्स आपको इन कमर्शियल प्रोजेक्ट्स में मिल जाएंगी। Most probably in commercial area जो ये वाला बनेगा, ये स्कूल की जो नीड्स हैं उसको ज़्यादा फुलफिल करने के लिए बनेगा, क्योंकि यहाँ पे ज़ाहिर सी बात है बिल्कुल सामने स्कूल है। तो आने वाले दिनों में जब स्कूल के लिए जो आमतौर पे शॉप्स होंगी, स्टेशनरी शॉप्स होगी या डिफरेंट जो अकेडमीज़ टाइप होगी, मेरे ख्याल में वो पे ज़्यादा भी यहाँ पे फेवरेट होंगी। अगर हम बात करें इन जनरल Sector A की, तो Sector A जो है मेरा ख्याल है कि सबसे शानदार ब्लॉक बनता है इन टर्म्स ऑफ लोकेशन। एक तो आप जो इंटरचेंज है, मैं अभी आगे गूगल अर्थ पर जब मेजर करूँगा उसमें आपको दिखा दूंगा कि इंटरचेंज से Sector A का डिस्टेंस कितना बनता है। एक तो डिस्टेंस बहुत कम है नंबर वन, नंबर टू इस ब्लॉक के तीन साइड में पार्क है। एक लीनियर पार्क आपका Sector A और बी को डिवाइड करता है, दूसरा लीनियर पार्क आपका Sector A और के को डिवाइड करता है, और तीसरा जो ओवरसीज़ इसका सेंट्रल पार्क है वो बिल्कुल इस लीनियर पार्क के ऑपोजिट साइड पे जहाँ पे आपको डोम नजर आ रहा है वो एक सेंट्रल पार्क है टू एटी कनाल का। तो तीन साइड पे पार्क बनता है। अगर हम बात करें दो साइड पे तो मेन रोड जाते हैं, बैक साइड पे जहाँ पे एक दो दो कनाल के विलाज हैं स्ट्रीट वन पे, उस बैक साइड पे जो है गोल्फ कोर्स और Sector A को डिवाइड करने वाला जो रोड है वो 180 फीट वाइड एक्सेस वन रोड है जो जाके इंटरचेंज से कनेक्ट करता है, number one. Number two, right side पे जो आर वन रोड है वो भी मेन डबल रोड है, तो वहाँ से भी आपको एक्सेस मिल सकती है। तीसरी साइड पर लीनियर पार्क के सराउंडिंग में देखें तो 50 फीट का रोड है और सेंटर में 220 फुट का लीनियर पार्क है। अब जो मेंबर्स यहाँ पे रहते होंगे, अगर आप शाम को डेफिनेटली यहाँ पे स्पोर्ट्स के लिए आना चाहते हैं तो आपके पास राइट now अभी ऑन ग्राउंड एक क्रिकेट ग्राउंड मौजूद है, एक बास्केटबॉल कोर्ट मौजूद है, उसके साथ बैडमिंटन कोर्ट मौजूद है, उसके पीछे स्केटिंग रिंग मौजूद है। तो ओवरऑल जो सोसाइटी के लिए रेजिडेंट्स होंगे स्पेसिफिकली Sector A और के के, उनके बेनिफिट्स यहाँ पे तमाम के तमाम बेनिफिट्स सेम होंगे। इंटरचेंज से डिस्टेंस भी कम होगा, उसके साथ साथ गोल्फ कोर्स भी पास होगा, स्कूल भी पास होगा, और सबसे बेसिक जो किसी भी इंडिविजुअल की प्रायोरिटी होनी चाहिए कंस्ट्रक्शन के वक्त वो ये होनी चाहिए कि अगर आपको हेल्थ केयर की ज़रूरत पड़े तो आपके पास हेल्थ केयर जो कितने डिस्टेंस पे वाक़ है। तो मेरा ख्याल है कि Sector A है और सेक्टर के ये फेवरेट बनते हैं उस लिहाज से, क्योंकि आर वन रोड के अपोजिट मस्जिद के साथ बिल्कुल एडजस्टेंट जामिया मस्जिद के साथ आपको हेल्थ केयर के लिए फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल मिल जाता है। अब मैंने जामिया मस्जिद की बात की है तो Overseas East की एक ही जामिया मस्जिद है जो कि Sector A से एडजस्टेंट वाक़ है। तो आपको मजहबी फरीज़े भी सर अंजाम देने के लिए आपके लिए जो लोकेशन है वो बहुत नियर बाय बनती है, तो उसका बेनिफिट भी आपको डेफिनेटली उसी तरह से पास होगा जिस तरह कोई भी इंडिविजुअल एक्सपेक्ट कर सकता है। ये मैं जो डिवाइडर रोड की बात कर रहा हूँ, जो एक्सेस वन रोड है उसके फुटेज देख रहे हैं लेफ्ट साइड पर, और उसके साथ आपको ये पूरा लीनियर पार्क नज़र आ रहा होगा। सामने के ब्लॉक पर मेन रोड पर तीन घर बन गए हैं, लेकिन प्रॉपरली जहाँ पर लोग मूव हुए हैं वो एक घर है जहाँ पे मूव हुए हैं। अभी रिसेंटली हमारे एक आ, हमारी कंपनी के एक क्लाइंट थे, यानी कि हमने उनकी बुकिंग की थी, तो उन्होंने मूव करना था अपना Sector C में उनका विला बना था उस घर में, तो उन्होंने रिक्वेस्ट की कि मैं मूव करना चाहता हूँ साइट पे, मैं बाहर से मूव किया मैंने, तो सोसाइटी की तरफ से उन्हें ये जो आपको मॉडल विलास नज़र आ रहे हैं दस दस मरला का जो पेयर बना हुआ है यहाँ पे, उन्हें टेम्प्रेरी तौर पर यहाँ शिफ्ट कर दिया गया था और तीन हफ्ते के अंदर अंदर उनका विला रेडी करके उनको हैंड ओवर कर दिया गया था। आज वो अपने विला में रिहाइश पजीर हैं। कल मैं किसी मेंबर का कमेंट पढ़ रहा था, उन्होंने कहा था कि साइट पे कोई एक इंडिविजुअल नहीं रहता। राइट now site पे तकरीबन थर्टीन फैमिलीज़ हैं जो मूव कर चुकी हैं। उन फैमिलीज़ के अलावा यहाँ पे आपको तकरीबन तीन विलास जोड़ के जो स्कूल की टीचर्स हैं, फीमेल टीचर्स हैं, उनके लिए जो हॉस्टल बनाया गया है वो भी यहाँ पे रिहाइश पजीर हैं Sector C में, वो भी आपको मिलते हैं। उसके साथ साथ अगर Sector B overseas executive block में जाते हैं तो वहाँ पे सिलिकॉन विलेज के जो एम्प्लॉयज़ हैं, जो सिलिकॉन विलेज में स्टार्टअप हेडक्वार्टर है उसमें जो एम्प्लॉयज़ आप काम कर रहे हैं उनके लिए भी कंपनी ने वहाँ पे प्रॉपर रिहाइश का बंदोबस्त कर दिया। अगेन वही स्ट्रीट वन की फुटेज आ गई जहाँ पे दो कनाल के विलास हो गए, राइट साइड पे access one road one eighty feet wide, उसकी बैक साइड पे गोल्फ कोर्स, सामने आपको नजर आ रहा है ये फिफ्टी बेड का हॉस्पिटल, उसकी बैक साइड पे जामिया मस्जिद, उसकी बैक साइड पे आपका आ जाता है हैमिल्टन हिल्स ब्लॉक। तो मेरा ख्याल है कि लोकेशन के एतबार से जिन भी मेंबर्स की Sector A Overseas East में इन्वेस्टमेंट है उनकी इन्वेस्टमेंट अपनी जगह पे बहुत अच्छी स्टैंड करती है, क्योंकि आज की डेट में keeping in mind the current scenario of Pakistan, आपको इस्लामाबाद प्रीमिसेस में या मोटरवे के ऊपर पाकिस्तान की पहली सोसाइटी जिसका ज़ाती इंटरचेंज हो मोटरवे के ऊपर, उस सोसाइटी में अगर प्रॉपर्टी आपको मिले, वो भी आपको आजकल जो प्रॉपर्टी यहाँ पे इंस्टॉलमेंट मिलती है सेवन पॉइंट फाइव मिलियन का दस मरला का प्लॉट है, रीसेल में शायद इससे भी सस्ता मिल जाए, लेकिन इन एनी केस यहाँ पे भी आपको जो प्रॉपर्टी मिलेगी आज नहीं लेकिन आने वाले दो तीन चार साल बाद आपको यहाँ पे बहुत अच्छा R O I return on investment pass होगा, क्योंकि इससे पहले स्मार्ट सिटी की तरह का इनिशिएटिव इतने बड़े स्केल पे किसी भी प्राइवेट डेवलपर ने नहीं लिया। मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी ऑलमोस्ट फिफ्थ पाँच छः महीने हो गए हैं कि पचास हज़ार कनाल आपका गूगल अर्थ पर रकबा है जो डेवलप है। इमेजिन करेंगे गूगल अर्थ की इमेजेस पाकिस्तान में अपडेट होने में तकरीबन छः छः सात सात माह का टाइम लगाती हैं। तो अभी अगर आज की डेट में रकबा मेजर करें, जब अपडेट होगा गूगल अर्थ पे मैं दोबारा मेजर कर दूंगा, लेकिन अप्रॉक्सीमेट रकबा जो बनता होगा अस्सी से नब्बे हज़ार कनाल बनता होगा, जो इस वक्त सोसाइटी मिनिमम जो है ब्राउन तो कर चुकी है, डेवलप ना लेकिन ब्राउन तो हो चुका है। पचास हज़ार कनाल अगर ब्राउन भी डेवलप भी हो, चालीस हज़ार ब्राउन भी हो, तो एक बहुत बड़ा रकबा बनता है, एक नए शहर के बराबर बनता है। आमतौर पे सोसाइटीज़ लॉन्च होती है, लोग दावा करते हैं कि हमारा इतने हज़ार कनाल पे प्रोजेक्ट होगा, ये इस वक्त फिजिकली नब्बे हज़ार कनाल पे डिलीवर्ड प्रोजेक्ट है।
अगर हम बात करें सेक्टर बी की, तो सेक्टर बी में अगर प्लॉट साइज़ की बात की जाए तो सिर्फ एक कनाल के प्लॉट्स हैं। खैर उसमें हम बाद में बात करते हैं। First of all sector B में जो सबसे ज़्यादा क्रिटिकल इंपॉर्टेंट चीज़ है Overseas East के तमाम रिहाइशियों के लिए, वो बनती है आपका स्कूल यानी एजुकेशन का सिस्टम। सेक्टर बी वो ब्लॉक है जहाँ पे इस वक्त फुली ऑपरेशनल स्कूल इस वक्त मौजूद है, जिसकी कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग एरिया है आठ कनाल और बाकी जो लॉन वगैरह या बाकी ग्राउंड वगैरह बाहर का मिला के that is around twelve kanal. ये एरिया वो है जो Overseas East के अंदर इस वक्त सेक्टर बी में जो एक स्कूल ऑपरेशनल है उस स्कूल का स्ट्रक्चर मुकम्मल हो चुका है और यहाँ पे जो टीचर्स हैं उनकी ट्रेनिंग भी मुकम्मल की जा रही है स्मार्ट STEM स्कूल के नाम से। और ये टीचर्स हैं सेक्टर बी सी के अंदर जो दस मरला के कुछ विलाज हैं उनको हॉस्टल बना के उनको वहाँ पे रिहाइश भी दी गई है, तो साइट पे ही टीचर्स वो मौजूद रहेंगी। स्मार्ट STEM के नाम से एक नया सिस्टम स्टार्ट किया जाएगा एजुकेशन का जो capital smart city में होगा और यहाँ पे स्मार्ट STEM स्कूल्स भी होंगे, गर्ल्स कॉलेज भी होंगे, बॉयज़ कॉलेज भी होंगे। गर्ल्स और boys college overseas prime sector A में बन रहे हैं और यहाँ सेक्टर बी पे स्मार्ट STEM स्कूल जो है ऑलरेडी बनाया जा चुका है। इसके अलावा सेक्टर बी की सबसे अच्छी बात, आपको पीछे बैक साइड पे एक पार्क नज़र आ रहा होगा जिसका नाम है फ्लावर शो पार्क। ये जो पार्क है ये 280 कनाल का पार्क है, 280 कनाल का। अब इस पार्क की ख़ास बात क्या है या सेक्टर बी की ख़ास बात क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये ब्लॉक वो ब्लॉक है जो तीन साइड से प्लॉट से सराउंडेड, पार्क से सराउंडेड है। यानी कि एक पार्क राइट साइड पे आपने आर वन रोड डिवीजन करती है between the park and the residential block, वहाँ पे एक पार्क देख लिया आपने टू एटी कनाल का। उसके साथ लेफ्ट साइड पे जो Sector A और सेक्टर बी को लीनियर पार्क डिवाइड करता है, जहाँ पे आपको एरोप्लेन का रेप्लिका भी नजर आ रहा है, ये पार्क डिवाइड करता है between sector A and sector B. इस पार्क की जो विड्थ है that is two twenty feet. और इसके अलावा अगर बात करें हम थर्ड साइड पे जो सेक्टर बी और सेक्टर जे को डिवाइड करता है पार्क रोड ईस्ट और पार्क रोड वेस्ट, उस पार्क की वीडियो भी ऑलरेडी मैंने पोस्ट की थी, जो एक पार्क की ग्राउंड वाली वीडियो थी, वो भी आप देख सकते हैं। उसका मैं ऊपर आई बटन पर क्लिक करके उस वीडियो को भी आप डिटेल से देख सकते हैं कि वो पार्क का स्टेटस क्या है। राइट now ये जो पार्क्स हैं चार साइड से तीन साइड से कवर्ड है ब्लॉक पार्क के साथ। तो अगर आप इसको लिविंग पॉइंट ऑफ से देखें तो सबसे ज़्यादा ऑप्टिमल लिविंग की जगह बनती है सेक्टर बी। उसकी वजह यह है कि आपके कोई नियर बाय को हाई राइज कमर्शियल नहीं है। Sector A में सेक्टर मार्केट ज़रूर है और सेक्टर बी में भी सेक्टर मार्केट ज़रूर है, लेकिन स्कूल के अपोजिट साइड पे है। स्कूल ऑलरेडी ग्राउंड प्लस फाइव की बिल्डिंग है, तो उसके सामने चार मरला कमर्शियल भी ग्राउंड प्लस फाइव के आने हैं, तो उसका रेजिडेंशियल प्लॉट्स के लिए कोई ड्रॉबैक नहीं है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात बनती है सेक्टर बी की कि यहाँ पर आपको जो प्रोडक्ट मिलती है वो लिविंग के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत फीजिबल है कि यानी घर से आप किसी भी स्ट्रीट पर रहते हैं, किसी भी जगह पर रहते हैं, किसी भी प्लॉट पर रहते हैं, आप जैसे ही घर से बाहर निकलेंगे, लेफ्ट हो राइट हो या सामने जाएँ, आपको पार्क ही मिलेगा। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। स्पेसिफिकली जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है और वो अपनी रिटायरमेंट के लिए यहाँ पे capital smart city को कंसिडर कर रहे हैं, ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। सेकंड, इस ब्लॉक के अंदर ऑलरेडी तकरीबन ऐसे है कि ट्वेंटी फोर्टी सिक्स विलाज हैं जो ऑलरेडी Overseas East sector B के अंदर बनाए जा चुके हैं एक कनाल के। 23 विलाज हैं आपके मेन रोड के ऊपर, जिसे इब्ने सीना रोड कहते हैं, 50 फुट रोड है, और बाकी जो विलाज हैं वो बैक साइड पे आते हैं। थर्ड is कि एक्सेस रोड थ्री जो है, जिसकी विड्थ है 180 फीट, जो चक्री रोड को कनेक्ट करती है with ring Rawalpindi ring road. यानी ये जो रोड आपको नज़र आ रही है, इस रोड से जैसे आप गेट से बाहर होंगे तो दो किलोमीटर के फासले पे आप रावलपिंडी रिंग रोड को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छी बात है इस लिहाज से, क्योंकि अगर आप पिंडी कम्यूट करना चाहते हैं या अल्टरनेटिव जो मेंबर्स हैं जिनका आबाई इलाका जो है वो गुजर खान बनता है, दीना, मंगला, कश्मीर, आज़ाद कश्मीर, उसके साथ साथ आगे गुजरांवाला, गुजरात, ये जो एरिया बनता है आबाई इलाका, तो यहाँ से अगर आपकी रिहाइश है यहाँ पे तो आप पंद्रह मिनट से जीटी रोड और जीटी रोड पे आप डायरेक्टली कम्यूट करके ईजिली टुवर्ड्स these cities जा सकते हैं। तो ये बड़ी अच्छी बात है। सेकंड कि इस पार्क, इस ब्लॉक से एडजस्टेंट आपको लेफ़्ट साइड पे जो कुछ नमाजी नमाज़ करते हुए अदा, नमाज़ अदा करते हुए नज़र भी आ रहे हैं। ये चूँकि फ्राइडे की बनाई हुई वीडियो है तो ये फ्राइडे को वहाँ पे नमाज़ जुमा के बाद रिकॉर्ड की थी बल्कि इनफैक्ट। तो आपको यहाँ पे मस्जिद भी ऑपरेशनल मिलती है। तो किसी भी अगर आप स्ट्रीट पर रहते हैं तो आपसे मैक्सिमम एक या दो गलियों के फासले पे मस्जिद भी है, स्कूल भी है, कमर्शियल मार्केट भी है। और सबसे बड़ी बात कि जो स्मार्ट सिटी के अंदर इस वक्त दस कनाल का एक कमर्शियल प्रोजेक्ट ऑपरेशनल हुआ है, उसकी बिल्डिंग भी आपको इस सेक्टर में मिल जाती है। तो वो भी उस लिहाज से काफ़ी अच्छी फिजिबिलिटी बन जाती है, क्योंकि जिन भी मेंबर्स ने आके यहाँ पर रिहाइश पजीर होना है तो उनको अगर नियर बाय डिस्टेंस पे तमाम फैसिलिटीज़ मिलती हैं जो उनके लिए रिक्वायर्ड हैं, तो डेफिनेटली उनके लिए उनकी लाइफ उतनी ही बेहतर होगी। और स्मार्ट सिटी के डेवलपमेंट का स्टैंडर्ड के लिए मुझे कोई बात करने की ज़रूरत नहीं है। मेरा ख्याल है कि यहाँ पर डेवलपमेंट के स्टैंडर्ड को इस तरह से मेंटेन किया गया है। अभी हाँ, इस स्ट्रीट पे जो हाफ विलाज हैं, यानी सिक्स से लेके आगे जो विलाज बनते हैं, सिक्स सेवन से लेके आगे जो स्ट्रक्चर नज़र आते हैं आपको, ये ग्रे स्ट्रक्चर की फॉर्म पे इन पे पेंट का काम का आगाज़ नहीं किया गया, तो इन विलाज को पोजेशन में थोड़ा टाइम लगेगा। बाकी जो शुरू के सिक्स विलाज हैं स्ट्रीट पे, मैंने गलती से फोर्टी सिक्स विलाज कह दिया था, इसमें ट्वेंटी सिक्स विलाज हैं, थर्टीन विलाज फ्रंट पे, थर्टीन विलाज बैक पे। तो इसमें टोटल जो पहले छः विलाज हैं वो मुकम्मल हैं और अगले सात विलाज हैं उनका ग्रे स्ट्रक्चर मुकम्मल है। बैक साइड पर भी सेम सिनेरियो है। उसके साथ साथ मेंबर्स ने यहाँ पे इटसेल्फ आपको तीन घर नज़र आ रहे होंगे। एक स्ट्रक्चर आपको ये नज़र आ रहा है स्क्रीन पे, एक बॉटम लेफ्ट कॉर्नर पे, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे नज़र आ रहा है आपको, और लीनियर पार्क फेसिंग की दो विलाज और बने हुए हैं, तो चार विलाज ऐसे हैं जो मेंबर्स ने खुद अपने लिए कंस्ट्रक्ट किए हैं और वहाँ पे अभी उसकी फिनिशिंग का काम जारी है। ये चार एक पाँच माह वाले में याद है शुरू किए गए थे विलास, इनके लिए वो साइड पेमेंट भी किया गया था। तो ये इन विलास पे अभी आने वाले दिनों में जिन मेंबर्स के पास हैं डेफिनेटली वो भी आके रिहाइश पजीर हो जाएंगे। जैसा कि sector K overseas east main park road west पे एक मेंबर यूके से, यूके के जो रिहायशी हैं वो पाकिस्तान में आके रिहाइश पजीर है अभी। तो ये डेफिनेटली उसके लिए बहुत ज़्यादा कंपैरेटिवली बहुत अच्छी जगह होगी। अगर आपने पाकिस्तान में आके रिहाइश रखनी है और आपको एक अच्छे स्टैंडर्ड की लाइफ चाहिए विद लो प्राइस, तो definitely capital smart city is the bestest option available in the market.
सबसे पहले बात करें जी Overseas East में Sector C के हवाले से, तो ये वो सेक्टर है जो capital smart city में सबसे पहले लॉन्च किया गया था और सबसे पहले इस सेक्टर का पोजेशन ऑफर किया गया था। सबसे पहले इन सेंस कि Overseas East तो लॉन्च किया गया था, लेकिन जो सबसे पहली बिल्डिंग जो साइट पर कंस्ट्रक्ट होना शुरू हुई थी वो बिल्डिंग वो थी जिसकी जिससे इस वीडियो का स्टार्ट हुआ है, यानी कि Sector C के सेक्टर मॉस्क। और Sector C की जो मॉस्क है उसमें इस वक्त जो है रूटीन में 2020 के बाद वो मस्जिद ऑपरेशनल कर दी गई थी और तकरीबन तीन साल हो गए उसको ऑपरेशनल हुए हुए। अब वहाँ पे जो भी नमाजी नमाज अदा करते हैं, पाँच वक्त की नमाज़ होती है और उसके साथ साथ जो साइट पे लेबर है उनके लिए ये एक वाहिद पॉइंट है जहाँ पे पाँच वक्त की नमाज़ वो अदा कर सकते हैं। एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में मस्जिद है, फिर जामा मस्जिद भी बन रही है, बट ये वो एरिया है कि जहाँ पे आपको मैक्सिमम लोग जो हैं वो ईजिली कम्यूट कर सकते हैं, इसलिए एरिया उस लिहाज से काफ़ी ज़्यादा रश वाला एरिया है और सबसे पहले आबाद होने वाला एरिया भी यही वाला एरिया है, क्योंकि इस सेक्टर में अब जो स्कूल की टीचर्स हैं, जो sector B overseas overseas east sector B में स्कूल बना है, उनकी जो टीचर्स हैं वो भी इसी सेक्टर में रिहाइश पजीर हैं और उसके साथ साथ तकरीबन तेरह फैमिलीज़ हैं जो Overseas East में मूव करके, जिनमें से नौ फैमिलीज़ Sector C में रह रही हैं। तो ये ओवरऑल Sector C की डिटेल इन्फॉर्मेशन थी। और हाँ, एक ही इस वक्त कमर्शियल प्रोजेक्ट है जो साइट पर रेडी है, जिसकी मैंने वीडियो कुछ दिन पहले पोस्ट भी की थी। साइट पर इस वक्त जो लेक व्यू कमर्शियल है, जो टेन कनाल की बिल्डिंग है, ग्राउंड प्लस टेन की बिल्डिंग है, प्लस तीन बेसमेंट्स हैं, तकरीबन पंद्रह फ्लोर की बिल्डिंग। उस बिल्डिंग में भी इस वक्त जो सबसे ज़्यादा काम हुआ है वो मेरे ख्याल में Sector C में बिल्डिंग आती है। राइट now screen पर फुटेज देख रहे हैं, ये Sector C में स्ट्रीट नंबर सेवन ऑनवर्ड्स की फुटेज है। Street number six, two, three, four, five, six पे आपको विलाज नजर आते हैं। स्ट्रीट सेवन, एट, नाइन, टेन, इलेवन, थर्टीन और फोर्टीन पे आपको रेजिडेंशियल प्लॉट्स नजर आते हैं। और जो मेन रोड आर वन है उसके ऊपर जो फेसिंग प्लॉट्स हैं वो दस दस कनाल के हाई राइज कमर्शियल के प्लॉट्स हैं और उन कमर्शियल प्लॉट का भी आपको इस वक्त जो प्लॉट्स हैं ज़मीन पर रेडी हैं। एक प्लॉट पे सोसाइटी की तरफ से अपना प्रोजेक्ट कर दिया गया है और बाकी जो प्लॉट्स हैं उन पे आने वाले दिनों में या जॉइंट वेंचर या हो सकता है सोसाइटी इटसेल्फ या तो प्लॉट को बेच दें या फिर इटसेल्फ उन पे कंस्ट्रक्शन करके मेंबर्स को यूनिट सेल किए जाएँ। अभी जो प्लाजा बनाया गया है उसका कोई भी यूनिट अब तक सेल में नहीं आया। इसके अलावा एक और प्रोडक्ट है इस सेक्टर बी और Sector C और सेक्टर डी को जो डिवाइड करता है रोड, उसके बाद सेक्टर डी में बिल्कुल 22 कनाल की एक बिल्डिंग है जो ग्राउंड प्लस ट्वेल्व की बिल्डिंग है, तीन बेसमेंट और ग्राउंड के साथ तकरीबन उसके 17 फ्लोर्स बनते हैं। उस बिल्डिंग का भी 22 कनाल की बिल्डिंग है अपार्टमेंट की, उसका स्ट्रक्चर के 10 फ्लोर मुकम्मल हो चुके हैं, उसकी कंस्ट्रक्शन भी बड़ी ज़ोरों तो शोर से जारी है और आने वाले दिनों में जब उसको मुकम्मल कर दिया जाएगा तो there is a possibility इसके अपार्टमेंट्स मार्केट में लॉन्च किए जाएँ, बट चांसेस कम है। राइट now जो Sector C में आप सेक्टर डी को जो बिल्डिंग का जिक्र करता है बैक साइड पर आपको नजर आ रही है। Sector C की जो फुटेज देख रहे हैं इसमें स्ट्रीट नंबर 11, 12, 13, 14 की फुटेजेस हैं और स्ट्रीट नंबर 10 के ऊपर जो घर बना हुआ है उसकी फुटेज भी आप देख सकते हैं। ये मेंबर की तरफ से इटसेल्फ यानी कि जिस ओनर का प्लॉट था मेंबर का, उन्होंने अपने प्लॉट पे खुद कंस्ट्रक्शन की है। Sector C की हम बात करें इसकी लोकेशन क्यों प्राइम बनती है। फर्स्ट ऑफ ऑल कि Sector C जो है, अगर आप स्मार्ट सिटी में शुरू से आप जानते हैं, कम्यूट करते हैं, तो जिस सेक्टर में सबसे पहले एक्सेस पॉसिबल हुआ था वो Sector C था। और Sector C में मॉस्क भी है। Sector C में तकरीबन इस टाइम दस मरला घरों की बात करें तो ढाई सौ के आसपास घर भी हैं जो रेडी हो चुकी हैं। घर रेडी इन सेंस कि जिनके ग्रे स्ट्रक्चर रेडी हैं और कुछ घर ऐसे हैं जिनका फिनिशिंग का काम भी हो रहा है, तो वहाँ पे आबादी डेफिनेटली सबसे ज़्यादा स्पीड से आएगी।
अगर आप इस सेक्टर में प्लॉट खरीदना चाहते हैं, सोसाइटी का इस वक्त जो यहाँ पे प्रोडक्ट है वो 75 लाख रुपीज़ का 10 मरला का प्लॉट है और 15 लाख की डाउन पेमेंट से आप यहाँ पे प्लॉट बुक कर सकते हैं। तो ये एक अच्छी बात है, इस सेक्टर में अभी भी प्लॉट अवेलेबल है, वो भी इंस्टॉलमेंट पे रेडी प्लॉट, और आप इस पर कंस्ट्रक्शन भी कर सकते हैं। Sector C की एक और इम्पोर्टेंट बात है वो ये भी है कि Sector C जो है वो capital smart city का जो सबसे फ्लैगशिप प्रोजेक्ट होगा या शायद आने वाले दिनों में पाकिस्तान का सबसे फ्लैगशिप प्रोजेक्ट होगा लामायर, उसके बिल्कुल सामने है। यानी लामायर और Sector C के दरमियान में सिर्फ एक रोड का गैप है, आर वन रोड का, वरना ये दोनों ब्लॉक्स आपस में कनेक्टेड हैं। लामायर की इंपॉर्टेंस इसलिए भी है कि पाकिस्तान में इस तरह की पहले एक्टिविटी नहीं हुई कि किसी वाटर बॉडी के किनारे पे कोई कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट जहाँ पे आप वॉक कर, कर सकें ऐसा क्रिएट किया गया हो। पाकिस्तान में जहाँ भी वाटर बॉडी होती है उसके साथ साथ डेफिनेटली यहाँ तो अपार्टमेंट्स बनाए जाते हैं, शॉप्स बनाई जाती हैं। पहली बात तो ऐसी बहुत कम कंस्ट्रक्शन हैं कराची में नज़र आती हैं आपको, जहाँ पर आपको अपार्टमेंट नज़र आते हैं इमार के या क्लिफ्टन के साथ कुछ अपार्टमेंट बिल्डिंग्स हैं। लेकिन capital smart city में अब दस हज़ार एकड़ का इस वक्त चहान डैम मौजूद है, जो 99 ईयर की लीज़ पे capital smart city के पास मौजूद है। अब जब उस लामायर की सराउंडिंग में आपकी कंस्ट्रक्शन होगी और वहाँ पे वॉकिंग डिस्ट्रिक्ट बनेगा तो डेफिनेटली वो एक बहुत बड़ा टूरिस्ट स्पॉट होगा। capital smart city का 2024 के एंड तक आपको इंटरचेंज मुकम्मल मिलेगा। 2024 के एंड तक यहाँ पे आपको एटलीस्ट 800 से 900 घरों में आबादी भी मिलेगी और उसके साथ साथ 2024 के एंड में लामायर डिस्ट्रिक्ट के अंदर भी बहुत सारी आपको बिल्डिंग्स बनती हुई नजर आएंगी और वो एक वॉकिंग डिस्ट्रिक्ट होगा, यानी वहाँ पर आप गाड़ी लेकर जा सकते हैं, सिर्फ चल के जा सकते हैं। तो मेरा ख्याल है उसका बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इंपैक्ट जो आएगा जिस ब्लॉक पे, वो Sector C होगा Overseas East का। आपके सामने फिजिकली स्क्रीन पर देख पाए आप कि इस वक्त Sector C के अंदर जो दस मरला के विलाज हैं उनका स्ट्रक्चर आपके सामने है। पीछे जो दस कनाल की बिल्डिंग है ग्राउंड प्लस टेन की, लेक व्यू हाइट्स आपके सामने है। लामायर का जो डोम है वो भी आपको इस फ्रेम में नजर आ रहा है पीछे बैक साइड पे। उसके अलावा Sector C की मस्जिद भी नजर आ रही है और इसके अलावा जो मेंबर इटसेल्फ घर बना रहे हैं, I think चार या पाँच घर हैं जिस वक्त Sector C में बन रहे हैं। और सोसाइटी की तरफ जो प्लॉट ऑफर किए गए सेवेंटी फाइव लाख रुपीज़ के, इसके बाद बहुत सारे मेंबर्स जो हैं वो आने वाले दिनों में शुरू भी करेंगे कंस्ट्रक्शन। मोस्टली पाकिस्तान में लोग जो हैं वो एट फरवरी का वेट कर रहे हैं, इलेक्शन हों, इलेक्शन के बाद ताकि मुल्क में एक सिस्टम आ जाए, प्रॉपर सेटअप आ जाए, कोई गवर्नमेंट आ जाए, स्टेबिलिटी आ जाए, उसके बाद इस चीज़ को कंसिडर किया जाएगा। क्योंकि आजकल कंस्ट्रक्शन के जो रेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहे हैं। कंस्ट्रक्शन के रेट जो साल पहले आपके हाफ रेट थे यहाँ से, यानी जो स्टील का टन था आपका तकरीबन एक लाख दो हज़ार रुपये टन था, आज आपका किस रेट पे है। आपका सीमेंट का बैग चेक कर लें, बजरी चेक कर लें, क्रश चेक कर लें, सरिया चेक कर लें, कोई भी रेट चीज़ चेक कर लें, रेत चेक कर लें, लेबर चेक कर लें, हर चीज़ के रेट जो है वो डबल हुए हैं। क्योंकि मुल्क में कोई ऐसा कंक्रीट बिजनेस मॉडल नहीं है। और अभी इलेक्शन के बाद जब स्टेबिलिटी आ जाएगी, डॉलर का रेट स्टेबल हो जाएगा, आपकी फ्यूल कॉस्ट स्टेबल हो जाएगी, तो उसके बाद चीज़ें बहुत अच्छे हद तक सीक्वेंस में जाएंगी। तो मेरा ख्याल है सी ब्लॉक जो है बहुत ही अच्छी ऑप्शन बनती है in terms of investment and in terms of living as well, क्योंकि पचहत्तर लाख रुपए में आपको दस मरला का plot including the cost of land and development charges किस्तों पर मिलना, इस हालत में मिलना जिस हालत में आपको नज़र आ रहा है, जहाँ पे इस वक्त तकरीबन घर भी आपको दो ढाई सौ नज़र आ रहे हैं, इस एरिया मिलना और साथ जो अपार्टमेंट भी दो ढाई सौ बने हुए हैं और लेफ्ट साइड पे जो ट्वेंटी टू कनाल की बिल्डिंग है उसमें भी लग्जरी अपार्टमेंट्स हैं, उसके सेंटर में मिलना एक बहुत बड़ी बात है। आमतौर पर इस्लामाबाद पिंडी में ऐसी प्रॉपर्टी आपको मुकम्मल कैश की प्रॉपर्टी मिलती है, इंस्टॉलमेंट पे ऐसी प्रॉपर्टी अवेलेबल नहीं होती। तो मेरा ख्याल है Sector C को ये वाला एडवांटेज मिलेगा। इसके साथ साथ Sector C जो है बिल्कुल एडजस्टेंट है, जिससे दो साइड एक दो साइड देखा जाए तो पार्क है। बैक साइड पे लीनियर पार्क है जो Sector C और सेक्टर I को डिवाइड करता है, और सामने वाली साइड पे 280 कनाल का सेंट्रल पार्क है जो Overseas East Sector B और Sector C को इक्वली कनेक्ट करता है। तो आपको उस लिहाज से भी काफ़ी अच्छे अम्यूनिटीज़ मिल जाते हैं। अगर स्कूल की बात करें तो स्कूल जो आप कह लें प्री स्कूल है, नर्सरी प्रेप से लेके आपका टेंथ क्लास तक जो स्कूल है स्मार्ट STEM स्कूल, वो Sector C से हार्डली तीन गलियों के फासले पे है। Sector C के स्ट्रीट वन से आप जाएँ अगर स्ट्रीट फोर तक Overseas East Sector B की, तो तीन चार गलियों का गैप आता है। कॉलेज की अगर बात करें तो कॉलेज लेस देन 1.5 किलोमीटर के डिस्टेंस पे Overseas Prime वन में गर्ल्स कॉलेज और बॉयज़ कॉलेज है। तो ये अच्छी बातें बनती हैं Overseas East Sector C की, ताकि जिन मेंबर्स ने कंसिडर करना है अपनी इन्वेस्टमेंट को आने वाले दिनों में, उनको उसका बेनिफिट मिल सके। हाँ, जिन मेंबर्स के यहाँ ऑलरेडी प्लॉट्स हैं तो मुझे उसमें कुछ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी तमाम के तमाम प्लॉट I think twenty twenty onward सारे पोजेशनेबल हैं। इसमें कोई कोई एरिया भी ऐसा नहीं लिटिगेटेड हो। जैसे कि मैं आगे जब सीरीज़ में जाऊंगा Sector G, Sector K, तो वहाँ पे लिटिगेशन अभी बाकी है, Sector E में भी बाकी है, Sector F में भी बाकी है, लेकिन यहाँ पे कोई लिटिगेशन नहीं है, एक भी ऐसा प्लॉट नहीं है जो लिटिगेशन में हो। आपको जो भी प्रॉपर्टी मिलेगी वो यहाँ पे मुकम्मल रेडी मिलेगी और आपको उसमें वेट नहीं करना पड़ेगा कि कल को डेवलप होगा तो आपको पोजेशन मिलेगा। सोसाइटी की तरफ से अभी जो रिजर्व कोटा था, जो चेयरमैन कोटा होता है जिसमें सोसाइटी ने विलास बना के सेल करने थे लेटेस्ट स्टेज पे, उन्हीं प्रोडक्ट को ऑफर किया गया है। कंस्ट्रक्शन के रेट फ्लक्चुएट कर रहे हैं तो सोसाइटी इटसेल्फ विलास बनाए। यही विलास सोसाइटी ने एक करोड़ तीस लाख, एक करोड़ चालीस लाख, एक crore forty three lakh, one point four three crore rupees की यहाँ पे विलास दस मरला के लॉन्च किए थे और बाद में एस्केलेशन के बाद वो विलास जो है साढ़े तीन तीन करोड़ के हो गए थे, तीन तीन करोड़, दो अस्सी, दो नब्बे, इस तरह भी लोगों ने पे किए हैं। और आज भी डेट में देखा जाए तो विलास भी इतनी ज़्यादा हाई कॉस्ट पे यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। खुद भी आप बनाते हैं तो तकरीबन चार पाँच हज़ार पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आप यहाँ पे कंस्ट्रक्शन, यहाँ पे लोकल जो वेंडर्स हैं, जो लोकल कंस्ट्रक्टर जिन्होंने यहाँ पे बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट की हैं, उनसे ही बनवा के आप अपनी साइट पर मूव भी कर सकते हैं और आपको प्लॉट की कीमत समेत मिला के बड़ी अच्छी कॉस्ट में दस मरला का घर भी मिल जाता है। तो ये ओवरऑल थी Sector C की इंफॉर्मेशन, जिसमें कमर्शियल भी है, जिसमें मस्जिद भी है, जिसके नियर बाय स्कूल भी है, पार्क्स भी हैं और सबसे बड़ी बात वहाँ पे लमाई डिस्ट्रिक्ट भी है। अगर हम बात करें Sector D की ओवरऑल डेवलपमेंट के हवाले से, तो Sector D का 90 परसेंट एरिया ऐसा है जो बिल्कुल मुकम्मल क्लियर है, लेकिन 10 परसेंट एरिया ऐसा है, 10 से 15 परसेंट कर लें, 85 परसेंट एरिया क्लियर है, तकरीबन 10 से 15 परसेंट एरिया ऐसा है जो अभी तक लिटिगेशन में है। ये एरिया पार्क रोड आगे जाके जहाँ पे हिल रोड से अटैच करता है वो एरिया भी लिटिगेशन में है, लेकिन हिल रोड पूरा जो है उसमें तकरीबन मेजोरिटी एरिया से बनता है जो sector E, sector D, sector G और Sector H को डिवाइड करता है, वो एरिया ऐसा बनता है जो अभी तक लिटिगेशन में है, जिसकी लैंड अभी तक क्लियर नहीं हुई और वहाँ पर डेवलपमेंट का आगाज़ भी नहीं किया गया। इन जनरल अगर बात करें Sector D में, तो Sector D में बाकी जो एरिया बनते हैं उस पर कंपनी की तरफ से मोस्टली ऐसा है कि जहाँ पे विलास बना के बेचे जा रहे हैं। कुछ विलास ट्रिवलीज की तरफ से हैं यहाँ पे और कुछ यहाँ पे मेन रोड के ऊपर जो कंस्ट्रक्शन आपको नज़र आ रही है ये capital smart city की तरफ से इटसेल्फ की जा रही है। जिसका सबसे बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो 22 कनाल की बिल्डिंग है जिसका नाम है हार्मनी रेजिडेंस अपार्टमेंट्स। ये 22 कनाल की बिल्डिंग जो है अभी इसके तकरीबन 10 फ्लोर्स मुकम्मल हो चुके हैं और दो फ्लोर्स ऊपर बाकी हैं और ट्रिपल बेसमेंट के साथ है। तकरीबन कह लें 15 या 16 फ्लोर की या 17 फ्लोर्स की बिल्डिंग बनती है टोटल। ये इतना बड़ा प्रोजेक्ट, ये बहुत बिलियंस का प्रोजेक्ट है कि ये मतलब वो नहीं है कि चंद लाख या चंद करोड़ का प्रोजेक्ट नहीं है, अरबों का प्रोजेक्ट है। और ये कंपनी की तरफ से एक भी फ्लैट या एक भी यूनिट यहाँ पे अभी तक सेल में नहीं लाया गया। It means कि इन the long run ये वाले जो अपार्टमेंट्स होंगे इनको यहाँ अपार्टमेंट होंगे, यहाँ पे यहाँ पे फाइव स्टार होटल बनेगा। जिस तरह के रिसेंटली आपको Sector C के अंदर जो टेन कनाल की बिल्डिंग है उसके जो ऊपर वाले फ्लोर्स हैं उनको एक होटल को दे दिया गया है। अब वो आने वाले दिनों में वीडियो बना दूंगा कि वो कौन से होटल के पास गए हैं और वहाँ पे किस तरह के डिज़ाइन के साथ वहाँ पे होटल बनाया जा रहा है वहाँ पे साइड पे। यानी कि इसी तरह से अगर वहाँ पे होटल को बना दिया दे दिया गया है तो शायद यहाँ भी फ्यूचर में लॉन्ग रन में जाके ये एरिया होटल को दे दिया जाए या इसको स्मार्ट सिटी इटसेल्फ किसी होटल की चेन बना के इसको रन करे, लेकिन वो लॉन्ग रन की बात है। राइट now से स्ट्रक्चर की बात करते हैं, डेवलपमेंट की बात करते हैं, डेवलपमेंट कितनी हो चुकी है। हम बात करें जो पहले विलास यहाँ पे लॉन्च किए गए थे पाँच मरला के, वो विलास का तकरीबन ninety percent area ninety percent ऐसे विलास हैं जिनके ग्रे स्ट्रक्चर रेडी हो चुके हैं और बाकी जो टेन परसेंट ऐसे एरिया है जो मेन रोड के ऊपर विलास बन रहे हैं जिसमें टेन मरला के भी हैं, जिसकी मेन बैक फाइव मरला भी हैं। ये वाले जो विलास आपको नज़र आ रहे हैं राइट now on जो स्क्रीन, ये वाले विलास जो हैं अभी इनका रिसेंटली तकरीबन दो तीन माह पहले काम शुरू किया गया है और ये विलास अभी शेप में आना शुरू होंगे। इनका भी एक कुछ विलास ऐसे हैं जिनके पहले फ्लोर का लेंटर डल गया है और बाकी फ्लोर्स पे काम हो रहा है, लेकिन मोस्टली विलास ऐसे हैं जिनका अभी तक पहले फ्लोर का लेंटर भी नहीं डला। तो ये विलास जो होंगे लॉन्ग रन में आइडिया होगा क्या ये ट्रिवलीज के विलास हैं या कैपिटल स्मार्ट के इटसेल्फ विलास हैं, बट उसमें बाद में बात करेंगे। जो मेन इस ब्लॉक का क्रक्स है वो ये है कि इस ब्लॉक के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जो या तो होटल होगा या फिर अपार्टमेंट बिल्डिंग होगी। अगर अपार्टमेंट बिल्डिंग हुई तो मेरा ख्याल है कि it is one of the luxurious apartment building in Rawalpindi Islamabad domain. उसकी वजह ये है कि इसके अगर आप इंटीरियर डिज़ाइन की पिक्चर्स देखते हैं, अभी वो पिक्चर्स पब्लिक तो नहीं हुई डेफिनेटली, लेकिन मैंने वो पिक्चर्स ऑलरेडी जो साइट के मेंबर्स हैं जिन जो ये प्रोजेक्ट कर रहे हैं उनके पास देखी हैं। इतना शानदार डिज़ाइन आपने कभी भी नहीं देखा होगा जिस तरह के इसको डिज़ाइन किया गया है कि हर एक अपार्टमेंट ऐसा कॉर्नर यूनिट है। पहली बात कि बिल्डिंग जो है फोर साइड से ओपन है। सेकंड कि बिल्डिंग के सेंटर में भी आपको एक बहुत बड़ा कोर्ट यार्ड मिलता है, जो मैंने प्रीवियस एक वीडियो पोस्ट की थी उसमें मैंने दिखाया भी था। तो ये जब four side surrounding building open हो, सेंटर में कोर्ट यार्ड हो, तो वो तकरीबन थ्री सिक्सटी डिग्री ओपन वीडियो बन जाती, ओपन बिल्डिंग बन जाती है। इसी तरह ये जब बिल्डिंग मुकम्मल होगी तो मेरा ख्याल है ये बड़ी state of the art building होगी। अगर ये अपार्टमेंट के तौर पे लाए गए तो डेफिनेटली सबसे लग्जरियस अपार्टमेंट होंगे और हर बंदा पहले आओ पहले पाओ की बेस पे, फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व की बेस पे यहाँ पे अपार्टमेंट प्रोक्योर कर पाएगा। अदरवाइज़ अगर एक अपार्ट वो होटल बन गया तो डेफिनेटली वो बहुत ही शानदार तरीके का होटल होगा। स्मार्ट सिटी सेल्फ रन करें या कोई और चेन रन करें, इन एंड ऑफ the day कि यहाँ पे होटल फिर दो हो जाएंगे। पहले एक फाइव स्टार होटल को ऑलरेडी कैपिटल स्मार्ट की बिल्डिंग बना बनाया प्रोजेक्ट जो है, जो लेक व्यू कमर्शियल्स हैं, जो सेक्टर सी Overseas East में है उसके ऊपर वाले तकरीबन आठ फ्लोर्स हैं जो दे चुकी है। अब देखते हैं इसमें क्या होता है। इसके अलावा सेक्टर डी की हम बात करें, सेंटर में लीनियर पार्क के दरमियान जहाँ पे सेक्टर डी और सेक्टर सी आपस में डिवाइड होते हैं, <clears throat> उस जगह पे आपको एक डिस्प्ले ऑफिस भी मिलता है जो इस वक्त आपको फिजिकली लेफ्ट साइड पर स्क्रीन में नज़र भी आ रहा है। विलास की बात करें तो इन विलास के पोजीशन की बात करें तो मेंबर्स अक्सर कमेंट करते हैं, मैंने वीडियो बनाई थी लास्ट वाली, तो मेंबर्स ने कहा था कि हमारे पैसे जो विलास के पैसे हैं उनको यूज़ करके यहाँ पे बिल्डिंग बनाई गई है। तो विला जो एक था पाँच मरले का चौरासी लाख पचास हज़ार रुपये का था और मेंबर्स की को जो पोजेशन की वेटिंग थी that was September twenty twenty three I guess. लेकिन अभी तक सिर्फ दस मरला और कनाल के विलास के अलावा पाँच मरला के विलास को पोजेशन हैंड ओवर नहीं हुआ इन Overseas East. तो एक्सपेक्ट करते हैं कि ये वाला इनिशिएटिव जो सोसाइटी जल्दी लेगी और जल्दी ही मेंबर्स को उनके विलास की हैंडिंग ओवर देगी। बात करते हैं जी सेक्टर ई की। सेक्टर ई की अगर बात करें, स्टार्ट करते हैं पहले street one, street two, street three, street four, street five. आप स्ट्रीट वन, फोर, फाइव और सेवन जो है इन पे विलाज हैं और अगर लेन्स की बात करें तो lane number one, lane number two और लेन नंबर थ्री है, इस पे विलाज हैं। इन विलाज का इस वक्त जो है कुछ विलाज ऐसे हैं जिनका ग्रे स्ट्रक्चर रेडी है, जो वीडियो के स्टार्ट में हमने देखा भी है, और कुछ विलाज ऐसे हैं कि जिनका अभी तक जो चुनाई का काम है, यानी कि जहाँ से ईंटें ईंटों से कंस्ट्रक्शन की जाती है बुनियाद से लेके ऊपर तक, अब वहाँ पे काम पहुँचा है। और ये विलास याद रहे कि 2020 में लॉन्च किए गए थे, अब इन विलास को चौथा साल है। अभी तक इन मेंबर्स को अक्सर जो मेंबर्स हैं वो पोजेशन का वेट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे पोजेशन अभी ऑफर नहीं किया गया। ऑन the contrary side जिन लोगों ने पाँच मरला के विलास एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में लिए थे उनकी अपडेटेड न्यूज़ ये है कि वहाँ पे मोस्टली विलास ऐसे हैं, अराउंड को सिक्सटी परसेंट ऐसे हैं जिनका पोजेशन रेडी हो गया पाँच मरला के स्पेसिफिक। ईस्ट के अंदर जो है दस मरला और कनाल का पोजेशन रेडी हो रहा है और एग्जीक्यूटिव में पाँच मरला के प्लॉट्स का पोजेशन रेडी हो रहा है। राइट ना जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं street number one, two, three, four, three, five, six, seven की है और यहाँ पे जो स्ट्रीट वन का एरिया बनता है जो हिल रोड है और स्ट्रीट वन जो उसकी बैक साइड बनती है वहाँ पे लिटिगेशन है। बाकी वहाँ से प्लॉट हैं, तकरीबन मोस्टली प्लॉट ऐसे हैं जो क्लियर्ड हैं। और बैक साइड पे जो आपको लीनियर पार्क वाला रोड नज़र आ रहा है, इसका नाम है linear park park road east. इस रोड पे भी अभी है कि पहले यहाँ पे जिस एरिया में अभी लेफ्ट साइड पे पार्क है यहाँ पे पहले डेवलपमेंट नहीं हुई थी, लेकिन अभी आज की डेट में अगर देखते हैं फिजिकली तो ये एरिया रिसेंटली ब्राउन किया गया है, तकरीबन कह लें कि दो महीने पहले शायद। अभी यहाँ पे डेवलपमेंट जो है वो काफ़ी अच्छी स्पीड से जारी है। जो लिटिगेशन के इश्यूज़ हैं वो हर आने वाले दिन के साथ रिजॉल्व हो रहे हैं और उम्मीद करते हैं कि ये जल्द अज़ जल्द रिजॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि मेंबर्स जैसे एग्जीक्यूटिव ब्लॉक में मेंबर्स हैं उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है वहाँ पर, तो मोस्टली कह लें कि आउट ऑफ हंड्रेड परसेंट ट्वेंटी परसेंट ऐसे इनको पोजेशन मिला है। बाकी मेंबर्स वहाँ पर वेट करें, एटी परसेंट अभी भी हैं फैक्ट्रीज में आते हैं कि जिनको पोजेशन नहीं मिला। सेक्टर ई, एफ, जी, ये जो सेक्टर्स हैं तीन, इनमें पूरी लैंड भी ऐसी नहीं है जो प्रिक्योर हुई और पूरी लैंड लिटिगेशन में भी नहीं है। इनमें सर्टन पार्ट जैसे सबसे कम पार्ट वो ई का है, उससे सेकंड कम पार्ट एफ का है और थर्ड सबसे ज़्यादा कम पार्ट जो है वो ज़्यादा पार्ट जो है लिटिगेशन का वो इसमें एफ जी ब्लॉक में बनता है। सबसे कम लिटिगेशन आपको ई ब्लॉक में मिलती है, उससे थोड़ी सी ज़्यादा लिटिगेशन आपको एफ ब्लॉक में मिलती है और उससे ज़्यादा लिटिगेशन आपको ज़्यादा जी ब्लॉक में मिलती है। तो ये जो फुटेज आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सेक्टर ई के अंदर अगर मैं जाऊँ यहाँ पे street number nine, street number ten, जिस मैं, मैं प्लॉट्स का मैप देख लें, अगर आपका पास मैप नहीं है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज कर दें, मैं मैप सेंड कर दूंगा और साथ ये वीडियो फॉलो कर लें।
क्यों प्लॉट्स के नंबर का जिक्र करूँगा तो वीडियो बहुत लेंथी हो जाएगी, तो मेरा पर्पस सिर्फ स्ट्रीट्स का बताना है कि स्ट्रीट की सूरत हाल क्या है। स्ट्रीट नाइन जिस पे चार मरला कमर्शियल्स हैं, उसके अलावा स्ट्रीट टेन, स्ट्रीट इलेवन और स्ट्रीट ट्वेल्व और थर्टीन जो है ये इसकी फुटेज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं। और लेन इलेवन और लेन नाइन की जो फुटेज है वो भी आपको बैक साइड पे नज़र आ रही है टॉप लेफ्ट कॉर्नर में। तो ये ओवरऑल सेक्टर ई की इस वक्त की सिनेरियो सूरत हाल है। और सेक्टर ई की अगर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा डिमांडिंग ब्लॉक है, ऑफ कोर्स सबसे छोटे साइज़ के प्लॉट हैं ईस्ट के अंदर, तो इस ब्लॉक में है। तो इस वजह से यहाँ पे डेवलपमेंट जो है वो मेंबर्स की बहुत ज़्यादा अर्ली रिक्वायरमेंट है, ज़्यादा रिक्वायरमेंट है कि यहाँ पे जल्दी से जल्दी डेवलपमेंट हो ताकि लोग अपना घर बना सकें। क्योंकि दस मरला और कनाल के प्लॉट्स तो यहाँ पे रेडी हैं, लेकिन मोस्टली लोग ऐसे हैं जो दस मरला और कनाल के प्लॉट पे अफोर्ड नहीं करते कंस्ट्रक्शन करना, इसलिए सेक्टर ई का शिद्दत से इंतज़ार है कि इसका पोजेशन मुकम्मल हो ताकि मेंबर्स को यहाँ पे पोजेशन हैंड ओवर किया जाए। अब यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट बात यह भी आती है कि सेक्टर ई की भी सोसाइटी ने प्रॉपर फेंसिंग कर रखी है। जैसे आपको विलास नजर आ रहा है, विलास के सामने बिल्कुल गेट है और गेट के साथ बिल्कुल जो कमर्शियल स्ट्रीट है, सिक्स स्ट्रीट नंबर है जिसके सिक्सटी सिक्स फीट रोड है, street number I think eight बनती है वो और नाइन बनती है, वहाँ पे भी फेंसिंग हो चुकी है। तो ये ओवरऑल सेक्टर ई की अपडेटेड इन्फॉर्मेशन थी कि साइट पे इस वक्त जो डेवलपमेंट की सूरत हाल है वो कहाँ पे स्टैंड करती है। सबसे पहले जी सेक्टर एफ जो है वो उसकी लोकेशन कहाँ पे है। सेक्टर एफ अगर बात करें, जो capital smart city का पहला इंटरचेंज बनाया गया था मास्टर प्लान में, उससे नियरेस्ट सबसे पहले ब्लॉक था सेक्टर एफ आता था, तो उसकी लोकेशन सबसे ज़्यादा प्राइम थी, लेकिन बाद में इंटरचेंज की लोकेशन रिवाइज हो गई और नई लोकेशन जो है वो 332, 333 जो मोटरवे पे इंटरसेक्शन पॉइंट है वहाँ पे चलेगी, जो भी Doctor Enclave के साथ आती है। इसलिए सेक्टर एफ में उस तरह से अभी उसके बाद सेक्टर एफ की सोसाइटी ने कोई तवज्जो नहीं दी और जाहिर सी बात है कि मार्केट के रीसेल में भी उसके एज सच को प्रेफरेंस नहीं रही कि सेक्टर एफ में लोग इन्वेस्ट करें। लेकिन फिर भी सेक्टर एफ की अगर देखा जाए तो अभी भी आज की डेट में बहुत ही अच्छी लोकेशन है इन टर्म्स ऑफ कि उसकी आसपास जो है नेबरहुड जो है वो मोस्टली ओपन है और फैसल टाउन फेज़ टू के साथ वो वॉल टू वॉल कनेक्टेड है। तो इस लिहाज से सेक्टर एफ की वैल्यू थोड़ी अच्छी बन जाती है कि आने वाले दिनों में जब फैसल टाउन फेज़ टू में डेवलपमेंट होगी तो ज़ाहिर सी बात है उसका सबसे ज़्यादा एडवांटेज जो मिलेगा, क्योंकि वहाँ जो रोड्स आएंगे उसका एडवांटेज जो एफ को मिलेगा। तो एफ के थ्रू आप अगर फैसल टाउन फेज़ टू में एंटर होते हैं तो वहाँ से ठलियाँ रोड पे एग्जिट लेके, ठलियाँ इंटरचेंज पे एग्जिट लेके आप मोटरवे पे पहले पहुँच सकते हैं। तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। इन एनी केस अभी देखा जाए सेक्टर एफ में तो इस वक्त डेवलपमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ बारह मरला प्लॉट और जो पाँच मरला प्लॉट्स हैं उन पे हो रही है। बाकी जो सेक्टर एफ के दूसरे एरियाज़ हैं जैसे सात मरला प्लॉट है वहाँ पे अभी तक जो है वो लिटिगेशन है और वहाँ पे कोई डेवलपमेंट नहीं हो रही, लेकिन उम्मीद की जा सकती है कि आने वाले दिनों में सोसाइटी वहाँ पे उसकी प्लॉट्स को कहीं और शिफ्ट करने वाली है। मोस्ट प्रोबेबली Overseas Central में उनको शिफ्ट किया जाएगा और Overseas Central में जब शिफ्ट किया जाएगा तो उनके उसी पेमेंट प्लान पे, यानी वही कॉस्ट ऑफ लैंड और वही डेवलपमेंट चार्जेस के साथ जो पच्चीस नब्बे का पेमेंट प्लान था और जो डेवलपमेंट चार्जेस थे साढ़े आठ लाख रुपये के, उसी के हिसाब से आठ लाख रुपये या साढ़े आठ लाख रुपये के डेवलपमेंट चार्जेस थे, उसी के हिसाब से मेंबर्स को वहाँ पे अकोमोडेट किया जाएगा। तो ये आने वाले दिनों में आपको न्यूज़ सुनने को मिलेगी कि सेक्टर एफ के बारे में सोसाइटी ने न्यू लोकेशन जो है वो कहाँ पर रिवील करनी है। Overseas Central का मास्टर प्लान चेंज भी किया जा रहा है, उसमें जब चेंजेस आएंगे तो इंशाल्लाह मैं उसके हवाले से सेपरेट वीडियो बना दूंगा।
एक और चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है Sector F को लेके वो ये है कि Sector F में सोसाइटी की तरफ से बारह मरला और सात मरला के प्लॉट्स दिए गए थे और किसी ब्लॉक में बारह मरला और सात मरला के प्लॉट्स नहीं थे। सात मरला के प्लॉट्स कुछ थे Sector H पे, जिसमें वहाँ पे विलास बनाए जा रहे हैं, लेकिन बारह मरला के प्लॉट सोसाइटी की तरफ से कहीं भी नहीं थे। सिर्फ डेडिकेटेड ब्लॉक जो था वो Sector F था और सेक्टर एल था, एल फॉर लाहौर और Sector F फॉर फॉरनर। अब जो ये दोनों ब्लॉक्स हैं या सेक्टर्स हैं, इनमें एल ब्लॉक को तो पहले ख़त्म कर दिया गया क्योंकि उसके जितने मेंबर्स हैं उनको ओवरसीज सेंटर में शिफ्ट कर दिया गया। एफ ब्लॉक बाकी था, तो एफ ब्लॉक में जो पाँच मरला और बारह मरला वाली कैटेगरी की कटिंग है, जो मैं अब आगे जाके मैप पे एक्सप्लेन भी करता हूँ, उनकी लैंड तो सोसाइटी ने प्रिक्योर कर ली। इनफैक्ट आपको साइट पे भी आपके सामने बनते हुए अप्रॉक्सीमेट नंबर अगर काउंट किया जाए विलास का तो तकरीबन होंगे चौदह से पंद्रह विलास होंगे जो भी बन रहे हैं साइट पे, इस पर काम किया जा रहा है। लेकिन पाँच मरला वाले जो प्लॉट थे वो भी सारे तकरीबन उनकी लैंड क्लियर हो गई। अब जो सात मरला वाले प्लॉट थे वो सारे के सारे लिटिगेशन में आ गए, यानी उसकी लैंड जो है वो बेसिकली शायद फैसल टाउन फेज़ टू ने प्रिक्योर कर ली। मैं गूगल अर्थ पे आके मैप पे दिखाता हूँ, बल्कि इसी वीडियो में आगे जाके मैं फुटेज भी दिखाता हूँ कि जहाँ पे फैसल टाउन ने लैंड की प्रिक्योरमेंट कर रखी है। अब एफ ब्लॉक में दो पार्ट में डिवाइडेड था। एक पार्ट में सेंटर में एक वाटर बॉडी थी और वाटर बॉडी के लेफ्ट साइड पे जो था वो पहले था पाँच मरला और बारह मरला की कटिंग्स थी, और वाटर बॉडी के राइट साइड पे आपकी बनती थी सात मरला की कटिंग्स। तो सात मरला Sector F का तकरीबन ख़त्म हो गया है, वहाँ पे कोई भी ऐसा प्लॉट नहीं है, कोई भी ऐसी ज़मीन नहीं बची जो अभी सोसाइटी के पास अवेलेबल हो, क्योंकि मोस्टली लैंड ऐसी है जो ऑलरेडी फैसल टाउन फेज़ टू के पास जा रही है और फैसल टाउन ने वहाँ पे डिगिंग करके प्रॉपरली डिमार्केशन भी कर दी और अपनी वहाँ पे उन्होंने वहाँ पे साइट पे जो सिक्योरिटी ऑफिस बनाए जाते हैं वो भी बना लिए हैं, वो आपको सामने नज़र भी आ रहा है। ये सारी लैंड अब फैसल टाउन फेज़ टू के पास है। आने वाले दिनों में जाके may be capital smart city और फैसल टाउन फेज़ टू का आपस में कोई एडजस्टमेंट हो जाए कि शायद फैसल टाउन फेज़ टू को capital smart city का इंटरचेंज यूज़ करने की इजाज़त मिल जाए और capital smart city के मेंबर्स जो हैं वो फैसल टाउन के थ्रू कम्यूट करते ठलियाँ इंटरचेंज की तरफ जा सकें। बट ये प्रोबेबिलिटी है, ये कोई कंफर्मेशन नहीं है, क्योंकि Faisal town phase two capital smart city at least छः से सात साल पीछे है। क्यों पीछे है कि capital smart city के अंदर इस टाइम पचास हज़ार कनाल रकबा एच आर एल जैसी कंपनी ने डेवलप किया और जिस स्पीड से डेवलप किया है वो आपके सामने है कि यहाँ पे कोरोना हो, यहाँ पे कोविड हो, इलेक्शन के मसले हों, धरने चल रहे हों, कुछ भी हो, साइट पे काम नहीं रुकता जहाँ पे ज़मीन मौजूद है ऑफ कोर्स। लेकिन यहाँ पे फैसल टाउन ने भी लॉन्चिंग की है, चौधरी मजीद साहब का बहुत अच्छा रिकॉर्ड है इन टर्म्स ऑफ डेवलपमेंट, तो जाहिर सी बात है वो भी जब डेवलपमेंट करेंगे तो यहाँ पे फैसल टाउन और जो फैसल साथ capital smart city है, दोनों की वजह से यहाँ पे एक नया शहर, बोल के बहुत बड़ा शहर, शायद रावलपिंडी इस्लामाबाद से बहुत बड़ा शहर यहाँ पे तैयार होगा। तो उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में जो मेंबर्स हैं जिनके सात मरला के प्लॉट्स है Sector F में, उनको अपने प्लॉट के एडजस्टमेंट अगेंस्ट किसी जगह प्लॉट मिल जाए ताकि वो अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन करके अपने घर को आबाद कर सकें। तो Sector G के मेम्बरान के लिए कुछ अच्छी खबरें हैं और कुछ बुरी खबरें हैं। अब मैं इन जनरल मैं थोड़ा सा एरिया ये डिस्कस कर लेता हूँ, उसके बाद मैं सेक्टर जी को स्पेसिफिकली एक्सप्लेन करता हूँ। Sector D E F G H ये वाला जो एरिया था capital smart overseas east जब लॉन्च हुआ था, इसमें सर्टन पार्ट पे हमेशा लिटिगेशन थी, वो बाकी थी। लेकिन अगर हम पिछले छः महीने की परफॉर्मेंस देखें लैंड की डेवलपमेंट के हवाले से और लैंड की प्रोक्योरमेंट के हवाले से, तो मैसिव चेंजेस आए हैं। मैं कहूँगा हंड्रेड परसेंट के चेंजेस आए हैं। एग्जाम्पल के तौर पे Overseas East सेक्टर डी जहाँ पे ट्रिविलेज विला बन रहे हैं, वहाँ सिर्फ पहले पाँच मरला वाली लैंड प्रोक्योर थी जिस पे कंस्ट्रक्शन भी हो रही थी। अभी वहाँ पे जो दस मरला वाले पूरे विलास की स्ट्रीट्स हैं मुकम्मल हो चुकी हैं। अभी आपके साथ फुटेज भी आपने देखी होगी प्रीवियसली, जहाँ से वीडियो मैंने स्टार्ट की थी, तो सेक्टर डी की फुटेज नजर आती है कि सारी लैंड क्लियर हो गई है। अगर हम बात करें सेक्टर ई की, तो सेक्टर ई का भी सिर्फ सर्टन पार्ट शुरू की एक दो गलियाँ रह गई हैं, बाकी तमाम लैंड जो है वो क्लियर हो गई है। तो पहले अगर सेक्टर डी में रेशियो थी फिफ्टी फिफ्टी, यानी फिफ्टी नॉन डेवलप फिफ्टी डेवलप, अब हमारा रेशियो हंड्रेड हो गई है। ई की बात करें तो वहाँ भी रेशियो पहले थी सिक्सटी फोर्टी थी, सिक्सटी नॉन डेवलप और फोर्टी डेवलप। अभी यहाँ पर रेशियो जो रिवर्स हो गई है नाइन्टी टेन हो गई है, ninety percent develop ten percent non develop. Sector F की बात करें वहाँ तो सबसे बुरा हाल था, वहाँ रेशियो थी नाइन्टी टेन की, यानी नाइन्टी परसेंट नॉन डेवलप और टेन परसेंट डेवलप। अभी वहाँ पर रेशियो हंड्रेड परसेंट हो गई है। वहाँ सवाए सात मरला के प्लॉट्स के उन्हें सोसाइटी जो है वो डेवलप जगह पर शिफ्ट करने वाली है, आने वाले दिनों में आपको नोटिस आ जाएगा उसका। उसके साथ अब बात करें सेक्टर जी की, जिस सेक्टर के हवाले से आज की वीडियो उसके हवाले से बात करें तो सेक्टर जी के अंदर जो लैंड थी वो हार्डली को फाइव परसेंट प्रोक्योर्ड थी, नाइन्टी फाइव परसेंट लैंड लिटिगेशन में थी। लेकिन आज की डेट में रेशियो जो है वो फोर्टी फाइव फिफ्टी फाइव की हो गई है, फोर्टी फाइव परसेंट प्रोक्योर्ड हो गई है। मैं आगे गूगल अर्थ पर जब आपको स्ट्रीट वाइज एक्सप्लेन करूंगा तो उसमें काफ़ी आपको अच्छा आइडिया मिल जाएगा। फोर्टी फाइव परसेंट प्रोक्योर्ड है और फिफ्टी फाइव परसेंट अभी भी जो एरिया है वो नॉन डेवलप्ड है, वो प्रोक्योर नहीं हुआ। लेकिन उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में वो वाली वो वाला एरिया भी प्रोक्योर हो जाएगा। तो उससे अभी आप देखेंगे कि ये छः महीने पुरानी सीरीज़ देख लें सेक्टर जी की, तो सेक्टर जी में आपको जो है लिटिगेशन है लिटिगेशन नज़र आती है। वो जो पीछे ग्रीन फील्ड्स हैं जहाँ के साथ आपको थोड़ी सी एक कट नज़र आ रहा है, लैंड का फ़र्क नज़र आ रहा है कि कुछ लैंड नीचे है कुछ लैंड ऊपर है। ये सारा एरिया जो नज़र आ रहा है ना आपको ब्राउन हुआ जहाँ पे मिट्टी की ढेरियाँ लगी हुई हैं, ये पहले एग्जिस्ट नहीं करता था, सारे खेत थे। लेकिन छः महीने के अंदर अंदर जो है वो तकरीबन फोर्टी परसेंट एरिया इस ब्लॉक का क्लियर कर दिया गया है। तो उम्मीद करते हैं कि अगले छः महीने के अंदर इसकी जितनी लैंड है वो सारी की सारी प्रोक्योर हो जाएगी। लेकिन अभी भी देखा जाए it's a massive jump, massive jump in a sense कि सोसाइटी ने जो पिछले छः महीने में परफॉर्मेंस यहाँ दिखाई है, लेकिन ऑन the contrary side Jin members ने यहाँ प्लॉट खरीद रखे हैं और वो पोजेशन लेना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल है सोसाइटी की तरफ से उन मेंबर्स को कोई अल्टरनेटिव ऑप्शन मिलना चाहिए, so they could start a construction. Otherwise अगर किसी ने पोजेशन नहीं लेना तो छः महीने बाद भी आपको यहीं पर पोजेशन मिल जाना है, तो आप अपने प्लॉट पर भी कंस्ट्रक्शन कर सकते हैं। इन जनरल अगर बात की जाए सेक्टर ई और सेक्टर जी की लोकेशन वाइज देखा जाए, चार साइडें अगर देखें तो नॉर्थ साइड मेरी फेवरेट है क्योंकि वो सारी साइड जो ओपन है और कुछ एरिया में आगे जाके फैसल टाउन आ जाएगा, तो आपको ठलियाँ इंटरचेंज की एक्सेस और प्लस जो पीछे आपको पहाड़ नजर आ रहे हैं, हर घर से आपको इन पहाड़ों का व्यू मिलेगा नॉर्थ साइड से। ईस्ट साइड पे देखें तो आपकी विजिबिलिटी में जो आती है that is Chahan dam की प्रीमिसेस, वाटर बॉडी की प्रीमिसेस। तो नॉर्थ और ईस्ट साइड की साइड्स हैं वो काफ़ी सिक्योर्ड हैं क्योंकि दोनों साइडों में बहुत अच्छा व्यू बनता है कि यहाँ सिर्फ उन्नीस लाख पचास हज़ार का पाँच मरला का प्लॉट था, अगर उस प्राइस के साथ आपको यहाँ पे ऐसा व्यू मिलता है तो मेरा ख्याल है कि आपने जो प्राइस वो पाउंड फॉर पेनी वाली बात हो गई कि आपने पेनीज पे करके पाउंड वाला जो आपको एक चीज़ मिल रही है वो वाली प्रोडक्ट बनती है। अगर हम बात करें इसकी साउथ साइड पे, तो साउथ साइड पे नीचे एच ब्लॉक बनता है, जी ब्लॉक है, जिसकी लैंड आपको पीछे वाटर टैंक के राइट साइड पे जहाँ पे आपको दो घर भी नज़र आ रहे हैं, वो लैंड जो है वो भी अभी रिसेंटली सोसाइटी ने मुकम्मल कर ली है। डेवलपमेंट में थोड़े से पार्ट उसका हिल रोड का बाकी है, बाकी लैंड मुकम्मल हो गई है। अगर हम बात करें इसकी वेस्ट साइड पे, तो वेस्ट साइड पे आपको इसका मेन रोड मिलता है और मेन रोड के अपोजिट साइड पे सोसाइटी ने अभी वो काफ़ी बड़ा रकबा है जिसको प्रिक्योर करके अभी अनाउंसमेंट नहीं की वहाँ पे क्या लाएंगे, लेकिन डेफिनेटली जो भी प्रोजेक्ट आएगा वहाँ पे बड़ा मैसिव प्रोजेक्ट होगा, क्योंकि उस एरिया में है मोस्टली जो आपको अपार्टमेंट्स वगैरह मिलेंगे या घर मिलेंगे वो होंगे नेशनल कमांड अथॉरिटी के, यानी कि जैसे अब आपका स्ट्रेटजिक प्लानिंग डिवीजन है, पाकिस्तान अटॉमिक एनर्जी कमीशन और इस तरह के जो बाकी इदारे हैं जिनको एच आर एल की तरफ से ये लैंड दी गई है, मेरे ख्याल में उनको यहाँ पर अकोमोडेट किया जाएगा। तो इन जनरल लोकेशन वाइज देखा जाए, keeping in mind the price of the product, मेरे ख्याल में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लोकेशन है। आपको बैकग्राउंड में चौहान डैम भी नज़र आ रहा होगा, पीछे आपको 360 डिग्री में पहाड़ भी नज़र आते हैं। तो किसी भी साइड पे फेसिंग आपका घर हो, किसी भी स्ट्रीट पे, तो आपको पहली बात जो मिलती है वॉकिंग डिस्टेंस पे घर से निकलते साथ ही वो मिलता है आपको लीनियर पार्क, जो मेरा ख्याल है कि बहुत अच्छा ऑप्शन है फॉर द मेंबर्स स्पेसिफिकली जो अपने घर बना के यहाँ पे रहना चाहते हैं। कि आप घर के जो आपके बुज़ुर्ग होंगे वो आप उन पार्क में ईजिली कम्यूट कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, जो कि बड़ी हेल्दी एक्टिविटी होती है। देखा जाए तो पहले पास्ट में एक पार्क बना दिया जाता है सोसाइटी के सेंटर में, हर घर से वो इतना दूर होता है कि लोग जाना जाना ही प्रेफर करते हैं। तो पार्क जो है वो बना पार्क होता है लेकिन वीरान ही रहता है। कुछ प्लॉट जो पार्क के सामने होते हैं जिसे पार्क फेसिंग कहते हैं, उनको अकोमोडेट किया जाता है। लेकिन यहाँ पर कैपिटल स्मार्ट ने एक बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है कि 6.7 किलोमीटर की लेंथ का लीनियर पार्क दिया है। 6.7 किलोमीटर मीन्स कि यहाँ पे तकरीबन आपको पौने सात किलोमीटर का एक ऐसा एरिया मिलता है जिसमें आप चलते रहें तो आपकी वॉक होती रहेगी, प्लस साथ साथ आपको रिफ्रेशमेंट के तौर पे ताज़ा हवा मिलती रहेगी, क्योंकि पार्क के अंदर हमेशा अच्छी प्लांटेशन ही की गई है। तो मेरे ख्याल में बहुत पॉजिटिव नोट पे स्मार्ट सिटी ने इसको प्लान किया है। उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में कि जब स्मार्ट ये एरिया मुकम्मल डेवलप कर लेगा तो यहाँ पे मैक्सिमम लोग जब घर बनाएंगे तो उन्हें घरों पर उतना ही अच्छा उनको एक तो लिविंग की फैसिलिटीज़, सेकेंड इज़ कि आप इसमें देखेंगे स्मार्ट सिटी ने खुद कितनी इन्वेस्टमेंट किया है। अब देखा जाए साइड पे तकरीबन 19 से 20 स्ट्रक्चर्स हैं बिल्डिंग के, वो पीछे आपको 22 कनाल का प्लाजा नज़र आ रहा है, अरबों रुपए का बना है, घर नज़र आ रहे हैं, मस्जिदें नज़र आ रही हैं, चौहान डैम की सराउंडिंग में जो कंस्ट्रक्शन हो रही है स्पेशली वाटर ट्रीटमेंट प्लांट की, ये इस बात को डिपिक्ट करता है कि developer is so much concern with the project कि उन्होंने इसकी डिलीवरी का जो है खुद ठान रखा है कि अपने अरबों खरबों रुपए उन्होंने यहाँ पे अगर लगाए हैं डेवलपमेंट की मद में या अपने इस इंफ्रास्ट्रक्चर की मद में, तो इस बात की निशानदेही करते हैं कि ये डेवलपर जो है ये बहुत अच्छी प्रोडक्ट मार्केट को डिलीवर करेगा इन अ कमिंग ईयर्स और so in a couple of years. अगर हम सेक्टर एच की बात करें तो सेक्टर एच के अंदर जो सोसाइटी की रिक्वायर्ड जो कह लें कि पोजेशनेबल एरिया है और उसके साथ साथ जो नॉन पोजेशनेबल एरिया है उसके कंपैरिजन की बात करें पहले तो हार्डली 40 से 50 प्लॉट्स ऐसे होंगे जो अभी नॉन डेवलप हैं सेक्टर एच में। बाकी सेक्टर एच में जितने भी प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम प्लॉट्स डेवलप्ड हैं और पोजेशनेबल। और जो फुटेज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं विलास के साथ राइट साइड पर जो एरिया आपको जहाँ पे कुछ वाटर बॉडी भी नज़र आ रही है, ये वाला एरिया पहले कंपनी के पास प्रिक्योर्ड नहीं था, रिसेंटली इसको प्रिक्योर किया गया। ये लीनियर पार्क का एरिया आता है और ये भी मुकम्मल पोजेशनेबल हो चुका है। जो एरिया नॉन डेवलप है वो हिल रोड वाली साइड पे एक स्ट्रीट बनती है, हाफ स्ट्रीट बनती है, जहाँ पे अभी तक सोसाइटी के पास लिटिगेशन है, पोजेशन नहीं हुआ। इसके अलावा बाकी जितने प्लॉट्स हैं, आप सात मरला का विलास देख लें तो सात मरला का विलास तकरीबन मोस्टली ऐसे स्ट्रक्चर्स हैं जिनका फर्स्ट फ्लोर का यहाँ तो लेंटर डल गया है या लेंटर भी डल रहा है, तकरीबन कह रहे हैं कि चुनाई का काम मुकम्मल हो गया है। जो मेन कंस्ट्रक्शन में सबसे बड़ी पहला स्टेप होता है वो चुनाई काम होता है, यानी बुनियादों से लेके ऊपर पूरा ढांचा बनाना। तो उसमें अगर आप देखें तो ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर तक जो है वो स्ट्रक्चर्स मुकम्मल किए जा चुके हैं। अब इन विलास को बाद में सोसाइटी जिन मेंबर्स को सेल किए जा चुके हैं उनको इसके बाद में पोजेशन हैंड ओवर कर देगी, या जो विलास रिमेनिंग होंगे वो कंपनी बाद में नए रेट्स पे पोजेशन के साथ लॉन्च कर देगी। Let's see आगे जाके फ्यूचर में इसको कैसे एग्जीक्यूट किया जाता है। अगर हम बात करें बाकी रिमेनिंग प्लॉट्स की पाँच मरला के, तो पाँच मरला के जितने प्लॉट्स हैं तमाम के तमाम प्लॉट्स ऑलमोस्ट डेढ़ साल या दो साल पहले ही पोजेशन में आ गए थे। माँ सिवाय चंद एरिया ऐसा था सात मरला के प्लॉट्स का और कुछ एरिया ऐसा था पाँच मरला के प्लॉट्स का, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बात की है कि वहाँ पे पोजेशन नहीं था। अगर हम देखिए चार साइड्स की बात करें सेक्टर एच की, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ की, तो चारों साइड्स पे इसके ऊपर वाली साइड पे देखें तो सेक्टर जी है, उसके अलावा ईस्ट साइड पे, नॉर्थ साइड पे सेक्टर जी है, ईस्ट साइड पे सेक्टर डी है, जो पीछे आपको बैकग्राउंड में बिल्डिंग नज़र आ रही है। ये सेक्टर डी के अंदर एक ट्वेंटी टू कनाल के अपार्टमेंट बिल्डिंग है, एक लाख सात हज़ार स्क्वायर फीट का प्लॉट है ये। तो उस प्लॉट के ऊपर ये कंस्ट्रक्शन हो रही है जिसके नौ फ्लोर्स मुकम्मल हो चुके हैं और दसवें फ्लोर पे काम हो रहा है। और इसके साथ साथ सेक्टर डी के अंदर अराउंड कोई साढ़े तीन सौ के आसपास विलास भी हैं जो कंपनी ने बना के मुकम्मल कर दिए हैं। तो ये वाला एरिया जो है अगर हम देखें अगले एक साल के अंदर अंदर, अब इंटरचेंज के हवाले से एक बहुत बड़ी न्यूज़ है जो मैं आने वाले दिनों में शेयर भी कर दूंगा कि इंटरचेंज जो है उसका एग्जिट पास पहले नहीं था, वो तो अभी मुकम्मल हो रहा है। उसके साथ साथ कंस्ट्रक्शन का आगाज़ भी जो है वो अगले दो से तीन माह के अंदर वहाँ पर शुरू हो जाएगा। तो इंटरचेंज को लेके सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जब इंटरचेंज सक्सेस होगा तो ये वाला एरिया सबसे ज़्यादा जल्दी जो होगा वो डेवलप और पोजिशनेबल होगा, क्योंकि इस एरिया में ऑलरेडी ढाई तीन सौ चार सौ घर जो हैं वो कंस्ट्रक्ट हो चुके हैं, जिसमें कुछ पाँच मरला के ढाई तीन सौ यूनिट्स हैं और सात मरला के यूनिट्स देखें तो सेक्टर डी एच के अंदर बन रहे हैं। इसके अलावा सेक्टर एच के अंदर मेंबर्स ने अपने प्लॉट से पोजीशन लेके खुद भी कंस्ट्रक्शन की है। ये आपको तीन यूनिट्स नज़र आ रहे हैं, ये पाँच पाँच मरला के घर हैं जो सेक्टर एच में मेंबर्स ने अपने प्लॉट पे खुद कंस्ट्रक्शन करके यहाँ पे बनाए हैं। डेवलपमेंट की बात करें तो यहाँ जितना एरिया है तमाम के तमाम एरिया में ऑलरेडी स्ट्रीट्स की कारपेटिंग हो चुकी है, अंडरग्राउंड सीवरेज मुकम्मल है, स्ट्रीट लाइट्स लग चुकी हैं, फुटपाथ्स बन चुके हैं। जो मेन हॉर्टिकल्चर का काम होता है जिसमें साथ लीनियर पार्क है और ये जो आपको बड़ी स्ट्रीट नज़र आ रही है लेफ्ट साइड पर, ये बेसिकली कमर्शियल प्लॉट्स की पार्किंग है। तो ये कमर्शियल प्लॉट्स भी यहाँ पोजेशनेबल हैं और ये जो वाटर टैंक है ये लीनियर पार्क के दरमियान में है। ये लीनियर पार्क की लैंडस्केपिंग और कमर्शियल प्लॉट की कंस्ट्रक्शन ये मेरे ख्याल में आगे आने वाले दिनों में बड़ा स्टेप होगा। और इसके साथ साथ सेक्टर डी और सेक्टर एच में जो लोग आके पोजेशन लेंगे, क्योंकि कंपनी ने जिन मेंबर्स ने यहाँ पे विलास बाय किए थे उन्हें रेंट पे ऑफर दे रही है कि आप कंपनी से वो कंपनी को यानी capital smart city को जिस पोजीशन में वो एज it is new आप हैंड ओवर करेंगे तो न्यू आपको वापस किए जाएंगे और आपको पर मंथ जो रेंट है उनका रिसीव होता रहेगा। वो एक सर्टन रेंट की रेशियो है। अगर आपका यहाँ पे विला हो तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं ताकि आपको रेंट के हवाले से तमाम चीज़ें एक्सप्लेन कर दूँ। बात करें Sector I में डायमेंशंस ऑफ प्लॉट की, तो डायमेंशंस ऑफ प्लॉट में सबसे पहले चार मरला और आठ मरला कमर्शियल प्लॉट्स हैं यहाँ पे। जो आपने वीडियो के स्टार्टिंग पार्ट में सारा एरिया देखा, ये चार मरला और आठ मरला के कमर्शियल प्लॉट्स का था। और उसके अलावा यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से एक high rise apartment building complex या अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा, जिसमें सेपरेट सोसाइटी होगी वर्टिकल फॉर्म में। जैसे फॉर एग्जांपल जितना जिस तरह बाकी ब्लॉक्स हैं, एक ब्लॉक से ए ब्लॉक है उसमें 200 प्लॉट हैं, बी ब्लॉक है उसमें 150 प्लॉट हैं, सी ब्लॉक है उसमें 700 प्लॉट हैं। इस तरह कंपाइल करके जिस तरह एक हॉरिजॉन्टल सोसाइटी है, इस तरह यहाँ पे एक वर्टिकल अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स बनाया जाएगा जिसमें डिफरेंट टावर्स होंगे, जिसके चार टावर्स तो मेन है, जेड टावर हो गया, ओलियंडर टावर हो गया, इस तरह डिफरेंट टावर्स हैं जिनमें यहाँ पे अपार्टमेंट कंस्ट्रक्ट किए जाएंगे। इनके अंदर इनकी ऑफिस स्पेस होगी, इनके अंदर यहाँ पे इनकी कमर्शियल स्पेस होगी, इनके अंदर स्कूल होगा और इनके अंदर यहाँ पे मॉस्क होगी। राइट now Sector I में अगर हम बात करें अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स की तो इसी कंस्ट्रक्शन पे काम नहीं किया गया। अब उसमें आते हैं सेकंड पार्ट के इसके सराउंडिंग के जो ब्लॉक्स हैं उनकी, बल्कि इससे पहले मैं थर्ड पॉइंट पहले एक्सप्लेन करता हूँ ये काम क्यों स्टार्ट नहीं हुआ। क्योंकि सोसाइटी की तरफ से जो लैंड की लिटिगेशन थी वो अब जाके क्लियर हुई है। ये आपको जितनी लैंड नज़र आ रही है ये लैंड की लिटिगेशन पहले मौजूद थी। अभी भी एक सर्टन पार्ट है, कह लें कि तकरीबन टू थ्री परसेंट ये जो एरिया आपको नज़र आ रहा है ये वाला एरिया अभी तक सोसाइटी के पास प्रोक्योर्ड नहीं है। जब ये एरिया प्रोक्योर्ड होगा तो ये ब्लॉक बिल्कुल मुकम्मल हंड्रेड परसेंट मुकम्मल हो जाएगा। राइट now इसमें सर्टन पार्ट पे लिटिगेशन मौजूद है। वो लिटिगेशन कब ख़त्म होगी इसके बारे में हम तो कोई बात नहीं कर सकते, लेकिन हाँ जिन एरियाज़ में लिटिगेशन ख़त्म हुई है वहाँ पर इस वक्त आपको डेवलपमेंट फिजिकली ग्राउंड पर नज़र आ रही है। ये एंड ऑफ फेबररी की वीडियो है तो आपको क्लियरली नज़र आ रहा होगा कि जो पहले आज से छः माह पहले ये जो मरकज़ की लैंड है क्लियर नहीं थी। अभी यहाँ पे देखें तो आपको प्रॉपरली उनकी जो स्ट्रीट्स हैं उनकी कारपेटिंग हुई भी नज़र आती है। कुछ एरिया में एसफाल्ट है, कुछ में बिल्कुल कॉम्पैक्शन हुई है, अभी उन पर कारपेटिंग होनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Sector I और सेक्टर H को जो डिवाइड करने वाली रोड थी, जो लीनियर पार्क रोड थी, ये रोड जो है अभी रिसेंटली मुकम्मल हुई है। इस रोड की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस है फ्यूचर में मास्टर प्लान के। याद रहे ये sector C, sector I, sector D और सेक्टर H को जो रोड डिवाइड करती है ये आगे जाके डायरेक्टली इंटरचेंज के साथ कनेक्ट करेगी, यानी यहाँ से आगे निकलेगी 400 फुट रोड, वहाँ से कॉन्ट्रैक्ट क्रॉस करते हुए आगे NCAF की जो बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स है उसके साथ, और उसके राइट साइड पे जहाँ पे इंटरचेंज होगा वहाँ पे जाके इसका एग्जिट निकलेगा। वो मैं मास्टर प्लान कोशिश कर रहा हूँ कि एज सुन एज पॉसिबल जब मेरे पास पब्लिक हो जाएगा, कि मैंने अभी वो फिजिकल फॉर्म में देखा है हार्ड कॉपी में, जब वो सॉफ्ट कॉपी मेरे पास आएगा तो मैं उस पर स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा कि वो जो एग्जैक्टली साइज लोकेशन जो बनती है वो क्या बनती है। तो उसका बेनिफिट जो है Sector I को बहुत ज़्यादा पास होगा, सेक्टर D को बहुत ज़्यादा पास होगा, सेक्टर C को और सेक्टर H को बहुत ज़्यादा पास होगा। अगर हम कमर्शियल प्लॉट्स की बात करें तो डेफिनेटली आज की डेट में यहाँ पे इतनी ऐसा कोई रीसेल वैल्यू नहीं है, ना चार मरला ना आठ मरला कमर्शियल की, लेकिन फ्यूचर में जाके जब डेफिनेटली रोड कनेक्टिविटी में आएगा तो यहाँ पे कमर्शियल की वैल्यू भी बनने लग जाएगी। राइट now यहाँ पे सोसाइटी की तरफ से चूँकि अभी इसका पोजीशन आया और नाइन्टी परसेंट मार्केट को ये बात पता भी नहीं है कि यहाँ पे पोजेशन अवेलेबल है, तो इसलिए यहाँ पे कमर्शियल की रीसेल की वैल्यू एज सच नहीं बन सकी। बट उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स नज़र आएंगे। ये Sector I से बिल्कुल सामने आपको डिस्प्ले ऑफिस भी नज़र आता है, इसका भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होगा आने वाले दिनों में। तो let's see कि क्या डेवलपमेंट के आने वाले दिनों में चेंजेस आते हैं capital smart city overseas east sector I की साइट पर। अगर हम बात करें Sector J के ओवरऑल नंबर ऑफ प्लॉट्स की, किन साइज़ के प्लॉट्स हैं, तो इसमें यहाँ पे मेनली दो तरह के प्लॉट्स हैं, पचास बाई नब्बे या पाँच सौ गज़ एक कनाल के प्लॉट्स, या पचहत्तर बाई एक सौ बीस हज़ार गज़ दो हज़ार दो कनाल के प्लॉट। ये इसमें दो साइज़ के प्लॉट बनते हैं। Total number of plots approximate one thirty one thirty five के आसपास है, यानी एक सौ तीस एक सौ पैंतीस प्लॉट हैं, जिनमें से अप्रॉक्सीमेट पंद्रह से अठारह प्लॉट ऐसे हैं जो रेजिडेंशियल हैं और बाकी तकरीबन अराउंड कह लें कि पचास चालीस से पचास या तीस से पैंतीस प्लॉट ऐसे हैं आपके जो कमर्शियल प्लॉट्स हैं जो अभी नॉन डेवलप हैं Sector J में, बाकी एरिया Sector J में डेवलप है। तो ओवरऑल लिटिगेशन की रेशो काउंट की जाए तो ब्लॉक के नंबर के हिसाब से बनती है अराउंड को ट्वेंटी फाइव से ट्वेंटी टू परसेंट की रेशो कि जो एरिया अभी सोसाइटी के पास मौजूद नहीं है, बाकी एरिया जो है वो सोसाइटी के पास इस वक्त आज की डेट में प्रोक्योर्ड है। अगर हम बात करें राइट now जो फुटेज आप देख रहे हैं, ये मेन जो कमर्शियल एवेन्यू है उसके ऊपर जो वन कनाल के रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, प्लॉट नंबर वन से प्लॉट नंबर इलेवन तक ये उनकी फुटेज है, और मेन की बैक पे जो प्लॉट्स हैं उनकी फुटेज भी आप देख सकते हैं कि ये एरिया अभी तक सोसाइटी के पास नॉन डेवलप है, प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर सेवन तक। बाकी एरिया की अगर बात करें तो Sector J के अंदर जितना एरिया बनता है वो तकरीबन तमाम का तमाम एरिया बिल्कुल क्लियर है, उसमें ऐसा कोई लिटिगेशन बाकी नहीं है। हाँ, जिन मेंबर्स के पास यहाँ प्लॉट हैं वो सोसाइटी से अगर आप पोजेशन लेना चाहते हैं वो रिक्वेस्ट करके सोसाइटी से अपने ब्लॉक प्लॉट को Overseas Central या किसी अल्टरनेटिव ब्लॉक में भी शिफ्ट कर सकते हैं। ये अगर आप पोजेशन लेना चाहते हैं, आप एक एफिडेविट जमा करवाते हैं कि you want to start construction, तो डेफिनेटली आपका प्लॉट जो है उसकी शिफ्टिंग हो जाएगी। Overseas East में अगर आपका प्लॉट जो है स्पेसिफिकली जे ब्लॉक के अंदर नॉन बैलेटेड है, सॉरी नॉन पोजेशनेबल है, तो आप उसका जो है उसका पोजेशन लेने के लिए ये काम कर सकते हैं। बात करें बाकी इन जनरल इसकी अम्यूनिटीज़ की Sector J की, तो sector J overall locality wise बड़ा अच्छा ब्लॉक है क्योंकि इसके बिल्कुल सामने आपको स्कूल मिल जाता है, राइट साइड पे पार्क है, सामने वाली साइड पे पार्क है, लेफ्ट साइड पे पार्क है, थ्री साइड पे एक किस्म का पार्क आ जाता है, बल्कि दो साइड पे पार्क आ जाता है और एक साइड पे कमर्शियल आ जाता है और एक साइड पे हाई राइज अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स आ जाता है। तो इन जनरल अच्छी लोकेशन बनती है सेक्टर Sector J की यहाँ पे Overseas East में। सेक्टर बी जो है वो कनाल के लिहाज से ज़्यादा प्रेफरेबल है Sector J की निस्बत। उसकी रीज़न बड़ी सिंपल सी है कि उसके साथ आसपास कोई हाई राइज कमर्शियल नहीं है। Sector C में कमर्शियल ज़रूर है, लेकिन इसके साथ Sector I के अंदर आपको ग्राउंड प्लस I think twelve या थर्टीन फ्लोर्स के जो अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स है जिसका सोसाइटी ने वन कैपिटल के नाम से लॉन्च किया था, उसकी सारी कंस्ट्रक्शन यहाँ पे होनी है। तो Sector J उस तरह से प्रेफरेबल नहीं है for construction purpose. In general अगर आपने बाय करना हो तो यहाँ पे दो कनाल के प्लॉट्स हैं जो Overseas East में सिर्फ यहीं पे हैं। ये जो आपको भी स्ट्रीट नज़र आ रही है ये दो कनाल के प्लॉट की स्ट्रीट है। इसके अलावा दो कनाल के प्लॉट्स आपको पूरे capital smart city overseas east में कहीं भी नहीं मिलते। एल ब्लॉक्स में कुछ प्लॉट थे सेक्टर एल में, लेकिन आज की डेट में सोसाइटी के पास एल ब्लॉक की लैंड प्रोक्योर नहीं है। वो प्लॉट को बाद में कहीं और शिफ्ट कर दिया जाएगा जिनके एल ब्लॉक में लोकेटेड थे या बैलेट हुए थे।
लेकिन अभी आज की डेट में जो अभी जे ब्लॉक में प्लॉट अवेलेबल हैं वो सारे के सारे डेवलप्ड हैं दो कनाल के और पोजेशनेबल हैं। स्कूल की मैंने बात कर दी, पार्क्स की बात कर दी, नियर बाय कमर्शियल की मैंने बात कर दी कि I block सामने वाली साइड पे है, वहाँ पे मरकज़ है, तो उस लिहाज से अम्यूनिटीज़ जो है काफ़ी ज़्यादा वो कह लें कि ज़रूरी अम्यूनिटीज़ आपकी वॉकिंग डिस्टेंस में हैं। हाँ, इसके अलावा अगर बात करना चाहें इसके जो मेन पार्क है, जैसे Overseas East का बना हुआ है या मेन जामिया मस्जिद, उससे तकरीबन थोड़ा सा डिस्टेंस पे है, इतना ज़्यादा डिस्टेंस नहीं लेकिन थोड़ा डिस्टेंस है। इंटरचेंज से अगर एरियल डिस्टेंस की बात करें एम टू मोटरवे से अप्रॉक्सीमेट सवा दो से ढाई किलोमीटर के दरमियान डिस्टेंस होगा। अभी उस तरह से रोड नेटवर्क नहीं है डायरेक्ट एक्सेस का, लेकिन इनडायरेक्ट एक्सेस से चार साढ़े चार किलोमीटर आज की डेट में लगते हैं अगर आपने Sector J में एक्सेस लेनी हो तो। सबसे पहले बात करते हैं कि Sector A में कितना एरिया ऐसा है जो अभी आज की डेट में सोसाइटी के पास प्रोक्योर्ड और कितना एरिया ऐसा सोसाइटी के पास जो है प्रोक्योर्ड नहीं है। तो रेशो कही जाए तो तकरीबन सिक्सटी फाइव थर्टी फाइव की रेशो होगी। सिक्सटी फाइव परसेंट एरिया ऐसा है जो मुकम्मल डेवलप्ड है, पोजेशनेबल है, वहाँ पर सारा काम हो चुका है। और थर्टी फाइव परसेंट एरिया ऐसा है जो आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा है, जहाँ से आपको एक कच्चा रास्ता नज़र आ रहा है लेफ्ट साइड वाला, इसके साथ जितना एरिया बनता है ये सोसाइटी के पास अभी जो है आज की डेट तक वो प्रोक्योर्ड नहीं है, उसकी लैंड की डेवलपमेंट सोसाइटी ने नहीं की। उसी तरह मिट्टी के टीले हैं, उसी तरह मिट्टी की पहाड़ियाँ बनी हुई हैं। जब ये डेवलप होगा तो Sector K हंड्रेड परसेंट डेवलप हो जाएगा, but as of now, as of today अभी तक इसकी प्रोक्योरमेंट जो है वो मुकम्मल नहीं हुई। Sector K की ख़ास बात क्या है? Sector K की सबसे ख़ास बात यह है कि जो capital smart city का इंटरचेंज बनेगा एम टू मोटरवे पे, उससे इंटरचेंज का जो अंडरपास कनेक्ट होगा, जो दोनों साइडों को आपस में कनेक्ट करेगा, वो सेक्टर एल ब्लॉक के सामने से निकलता है। एल ब्लॉक की लैंड चूंकि ऑलरेडी सोसाइटी ने ख़त्म कर दी है वहाँ से रेजिडेंशियल ब्लॉक, तो जो सबसे फेवरेट ब्लॉक होगा जिसके सामने से यू टर्न क्रिएट होगा वो Sector K होगा। उसकी वजह यह है कि Sector K को डायरेक्टली दोनों साइड से, अगर आपने उस साइड से मोटरवे की राइट साइड से लेफ्ट साइड पे आना है तो आपको ईजी एक्सेस यहाँ से मिलता है, और यहाँ से अगर उस तरफ जाना है तो ईजी एक्सेस यहाँ से मिलता है। तो इंटरचेंज का जो लूप बनेगा मेन एम टू मोटरवे के नीचे से अंडरपास का, वो आके यहाँ पे कनेक्ट होगा। सेकेंडली अगर हम बात करें चार साइड्स इसकी, तो नॉर्थ साइड पे इसके Sector J है, ईस्ट साइड पे Sector A है, वेस्ट साइड पे इसके गोल्फ कोर्स है, और इसके साउथ साइड पे जो बनता है, सॉरी साउथ साइड पे गोल्फ कोर्स है और वेस्ट साइड पे इसका जो है वो अभी सोसाइटी के पास लैंड नहीं है, ना मास्टर प्लान पे वो चीज़ दिखाई हुई है। जब वो चीज़ें फ्यूचर में प्रोक्योर होंगी तो इंशाल्लाह मैं उस हवाले से दोबारा एक्सप्लेन कर दूंगा। अगर हम बात करें जी Sector A की सबसे प्रोमिनेंट चीज़ों की, तो Sector A की सबसे प्रोमिनेंट चीज़ एक तो मैंने बता दिया है कि एक्सेस वन रोड इसकी बैक साइड से गुजरता है जो डायरेक्टली जाके एम टू मोटरवे को कनेक्ट करता है। सेकंड इसमें जो इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि इसके बिल्कुल बैक साइड पे एक सौ अस्सी फुट का रोड है और एक सौ अस्सी फुट रोड को क्रॉस करते ही पीछे गोल्फ कोर्स है। तो जो दो ब्लॉक सबसे क्लोजेस्ट हैं गोल्फ कोर्स के, तीन सेक्टर्स की बात करूं, sector A overseas east, sector K overseas east और sector B overseas executive block one, वो गोल्फ कोर्स के सबसे नज़दीकी ब्लॉक कहलाते हैं। अगर हम दूसरी साइड से बात करें प्राइम वन वाली साइड पे, तो वहाँ पे Sector F और सेक्टर H जो है वो गोल्फ कोर्स के नज़दीकी ब्लॉक ब्लॉक कहलाते हैं। कि नहीं यहाँ पे अगर घर बनेंगे तो गोल्फ कोर्स जब बिल्डिंग बनेगी, थर्टी सिक्स फीट हाइट अलाउड है आपको बिल्डिंग की, तो उससे आपको गोल्फ कोर्स का व्यू मिलेगा, तो एक वो अच्छी बात होगी, फ्यूचर में जाके इसकी वैल्यू बनेगी, तो ये इस लिहाज से काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर हम बात करें इसकी स्टेटस ऑफ डेवलपमेंट की, तो जैसे आपको नज़र आ रहा है स्क्रीन पे, अभी राइट now जो आपको जो घर बने हुए नज़र आ रहे हैं, ये पार्क रोड वेस्ट पे नज़र आ रहे हैं और पार्क रोड वेस्ट पे प्लॉट नंबर वन से लेकर प्लॉट नंबर ट्वेंटी टू है। अब प्लॉट नंबर ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी वन से लेकर ट्वेंटी टू तक जो प्लॉट बनते हैं, इनमें देखें तो तीन प्लॉट्स ऐसे हैं जिन पे कंस्ट्रक्शन हो चुकी है और दो प्लॉट्स ऐसे हैं जिन पे भी आज की डेट में पोजेशन अप्लाई हो चुका है, जहाँ पे मेंबर्स खुद अपने प्लॉट पे कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं। याद रहे कि यहाँ सोसाइटी की तरफ से ऐसा कंस्ट्रक्शन नहीं की गई। इसके सामने बिल्कुल जो लीनियर पार्क आपको नज़र आ रहा है, इस लीनियर पार्क में आपको इस वक्त एक बच्चों का किड्स प्ले एरिया जिसमें क्रिकेट ग्राउंड है, उसके साथ साथ बास्केटबॉल कोर्ट है और उसके साथ साथ आगे फुटबॉल ग्राउंड या स्केटिंग रिंक बन रहा है जिस पर डेवलपमेंट भी हो रही है, जिसकी मैंने प्रीवियसली सेक्टर के की वीडियो पोस्ट की थी ग्राउंड वाली, तो उसमें मैंने चीज़ें एक्सप्लेन की थी। तो सेक्टर के को ये एक प्रोमिनेंसी आती है यहाँ से। दो साइड पे इसके पार्क हैं, तीसरी साइड पे गोल्फ कोर्स है और चौथी साइड पे ज़ाहिर सी बात है कि एल ब्लॉक वाली जो प्रीमिसेस हैं वहाँ अभी तक अनआइडेंटिफाइड हैं कि वहाँ पे क्या बनेगा, बट लेटेस्ट स्टेज पे जाके जो भी चीज़ वहाँ डेवलप होगी डेफिनेटली के ब्लॉक के मेंबर्स का उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट पास होगा। और सोसाइटी वहाँ को रेजिडेंशियल ब्लॉक तो रखेगी नहीं, वो ऐसी चीज़ रखेगी जिसका मैक्सिमम एडवांटेज उठा सके, क्योंकि वहाँ से इंटरचेंज क्लियरली विजिबल होगा। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि हार्मनी पार्क ब्लॉक में ओवरऑल किन साइजेस के प्लॉट्स हैं एंड इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है Harmony Park block Overseas East में। सबसे पहले अगर बात करें तो Harmony Park Overseas East block जो है इसको डिज़ाइन किया गया था एज ए अफोर्डेबल ब्लॉक या लो इनकम ब्लॉक। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट लॉन्च की गई थी वो पाँच मरला या उससे छोटे साइज़ के प्लॉट्स थे जो प्रोडक्ट्स की फॉर्म में ऑफर किए गए थे। इसके साथ साथ जो कमर्शियल्स ऑफर किए गए थे तो मैक्सिमम साइज़ यहाँ पे चार मरला का है और जो कमर्शियल में, और मिनिमम साइज़ यहाँ पे टू पॉइंट सिक्स सिक्स मरला का प्लॉट है। अगर हम बात करें तो हार्मनी पार्क ब्लॉक में सोसाइटी की तरफ से इस वक्त जो है वो पाँच मरला और साढ़े तीन मरला का विला अपार्टमेंट पे काफ़ी तेज़ी से कंस्ट्रक्शन का काम हो रहा है। जो प्लॉट्स हैं उसमें स्ट्रीट वन, स्ट्रीट टू है, उस पर साढ़े तीन मरला के प्लॉट्स आते हैं। स्ट्रीट थ्री के ऊपर जो है वो आपके फिफ्टी फीट रोड है, मेन एंट्रेंस रोड, उसके आपके ऊपर पाँच मरला के विलाज आते हैं। इस तरह डिफरेंट लोकेशंस पे डिफरेंट है। राइट now जो फुटेज आप स्क्रीन पे देख रहे हैं ये स्ट्रीट नंबर टेन की फुटेज है। अब लेफ्ट साइड पे जो विलास देख रहे हैं ये शुरू में जो प्लॉट नंबर वन से लेके प्लॉट नंबर इलेवन ट्वेल्व तक बनते हैं, वहाँ पे आपको ये पाँच मरला के विलास कंस्ट्रक्ट होते हुए नजर आ रहे हैं। और राइट साइड पे जो है इनके प्लॉट नंबर्स की अगर हम बात करें तो प्लॉट नंबर थर्टी फोर से स्टार्ट होता है और लास्ट प्लॉट सीरीज़ में जो आता है that is plot number sixty six. जो लास्ट यूनिट पे जिस पे आपको कंस्ट्रक्शन नजर आएगी, जिस पे फर्स्ट फ्लोर पे काम हो रहा है, उस पे प्लॉट नंबर 66 बनता है। तो इन जनरल जिन मेंबर्स के यहाँ पे प्लॉट्स हैं या विलास हैं इन स्ट्रीट्स पे, वो वैसे भी अगर आप देखना चाहें स्पेसिफिकली स्ट्रीट वीडियो तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। स्ट्रीट two three four five six seven eight nine ten उनकी वीडियो सेपरेटली बना के वो शॉर्ट वीडियोज़ हैं एक स्ट्रीट की कि वहाँ पे एक्चुअल साइट पर डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है। अगर हम थ्री सिक्सटी डिग्री में बात करें कि इस ब्लॉक के थ्री सिक्सटी डिग्री में क्या आता है, तो बैक साइड पर इसके चहान डैम है जो कि इस्लामाबाद पिंडी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात है। इस्लामाबाद पिंडी में जहाँ भी कोई वाटर बॉडी होगी तो उसके पास आप देखेंगे कि हमेशा बड़े साइज़ के plots as a farm houses launch किए जाते हैं, वहाँ पे छोटे प्लॉट्स नहीं लॉन्च किए जाते। स्मार्ट सिटी की तरफ से एक कर्टसी की गई है कि इस सेक्टर के अंदर आपको मैक्सिमम प्लॉट जो है बड़े साइज़ के नजर आते हैं। राइट now जो राइट साइड पर आप स्ट्रीट देख रहे हैं, स्ट्रीट फाइव को स्ट्रीट सिक्स की फुटेज है, जहाँ पर ड्रेनेज काम को नजर आ रहा है स्ट्रीट सिक्स की फुटेज है। बैक साइड पर स्ट्रीट फाइव आती है और उसकी बैक साइड पर स्ट्रीट फोर, फिर स्ट्रीट थ्री। ये स्ट्रीट्स हैं जो बिल्कुल चहान डैम से एडजेसेंट लोकेटेड हैं। पीछे आपको वाटर बॉडी का व्यू मिल रहा होगा, राइट साइड पर आपको विलास की कंस्ट्रक्शन नजर आ रही होगी और इसके साथ साथ साढ़े तीन मरला और पाँच मरला के जो विलास यहाँ बन रहे हैं सोसाइटी की तरफ से बहुत ज़्यादा लीस्ट प्राइस पे ऑफर किए गए थे। राइट now अगर आप कंस्ट्रक्शन की पेज देखें और आज की डेट में कंस्ट्रक्शन के रेट्स देखें तो वो प्रोडक्ट जो है वो आपकी ईजिली उस दौर की जो प्रोडक्ट लेट से छत्तीस लाख की थी, आज वो प्रोडक्ट आपकी सत्तर अस्सी लाख की प्रोडक्ट बनती है अगर आप इट सेल्फ कंस्ट्रक्ट करते हैं तो। ये मैं बात करूँ कंस्ट्रक्शन की कॉस्ट की। अगर आप बैक साइड पे देखते हैं चहान डैम की प्रीमिसेस दस हज़ार एकड़ की एक वाटर बॉडी जो इस ब्लॉक से यानी कि capital smart city में जो सबसे छोटे साइज़ के प्लॉट्स हैं उनके साथ एडजस्टेंट है। तो इमेजिन करें उसके साथ यहाँ पे स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स भी है, क्रिकेट स्टेडियम भी है, वहाँ चहान डैम के साथ एक पार्क भी बन रहा है और उसके साथ चहान डैम के साथ दूसरी तरफ वहाँ पे अपार्टमेंट्स और इसके अलावा यहाँ पे लामायर डिस्ट्रिक्ट भी होगा, यानी कि जो सबसे एक्सपेंसिव डिस्ट्रिक्ट होगा पिंडी इस्लामाबाद की लोकेशन में, क्योंकि जितने भी ब्रांड्स हैं पूरे पाकिस्तान में उनको capital smart city की मैनेजमेंट यहाँ पे उनके ऑफिशियली स्टोर खोल के उन्हें ऑपरेट करके देगी रेंट फ्री, और लेटेस्ट स्टेज पे उनका एग्रीमेंट होगा कि वो जो भी आपका आपस में एडजस्टमेंट होगी जेवी की फॉर्म में। तो ये जो लामायर की प्रीमिसेस हैं ये पाकिस्तान में वन वंस मतलब एक वंस कह लेंगे इन सेंचुरी ऐसा को प्लान होता है कि यार ऐसा, या डेकेड कह लें कि वंस इन अ डेकेड ऐसा को प्लान होता है कि ऐसे एरिया को पब्लिक सर्विस के लिए यूज़ किया जाए, यानी कि यहाँ जो ब्रांड्स बनेंगे उनसे फैसिलिटेट कैपिटल स्मार्ट की मैनेजमेंट तो होगी क्योंकि वहाँ पर ज़ाहिर सी बात है उनको रेंटल वैल्यू की फॉर्म में बड़ा रेंट आएगा, बट मेजरली वो टूरिस्ट स्पॉट बनेगा और ज़्यादा से ज़्यादा उन मेंबर्स को फ़ायदा होगा जिनके उस प्रीमिसेस के आसपास प्लॉट लोकेटेड हैं। जैसे आपको overseas east sector M Harmony Park block नज़र आता है। हार्मनी पार्क ब्लॉक के अंदर इस वक्त डेवलपमेंट जो है वो अपनी पीक पे है। अभी मोस्टली जो है स्ट्रीट्स की कटिंग और फिलिंग वाला काम जो है वो भी थोड़ा सा लैग पे है, इतना वो तेज़ी से नहीं हो रहा। But on the other side जो यहाँ पे विलास बन रहे हैं उनमें स्ट्रीट नाइन पे विलास हैं, अप्रॉक्सीमेट कोई टेन से फिफ्टीन ग्राउंड फ्लोर, इतनी फर्स्ट फ्लोर, इतने सेकंड फ्लोर, जिनके यूनिट्स जो हैं वो तकरीबन फोर्टी फाइव नंबर बनता है। इन यूनिट का ग्रे स्ट्रक्चर रेडी हो चुका है और बाकी जो चुनाई का काम हो रहा है जिन स्ट्रीट्स पे राइट ना आपको स्ट्रीट फोर, स्ट्रीट थ्री की फुटेज नज़र आ रही है, इन पे भी देखें तो आपको बड़ी अच्छी तरीके से स्पीड से काम होता हुआ नज़र आएगा। अभी ये वाला एंगल देखें, पीछे प्रीमिसेस देखें और साथ ही प्रॉपर्टी देखें जो आपको साढ़े तीन मरला की capital smart city की तरफ से पंद्रह लाख रुपए में ऑफर की गई थी। पंद्रह लाख रुपया is nothing अगर देखा जाए आजकल पाकिस्तान में जो महंगाई की सूरत हाल है या जो भी सूरत हाल है, पंद्रह लाख रुपए के अंदर आपको यहाँ पे इस एरिया में छोटा यूनिट है, साढ़े तीन मरला का बीस बाई चालीस का प्लॉट है, बीस बाई चालीस का प्लॉट या यहाँ पे जो छत्तीस लाख का विला लॉन्च किया गया था जो रीसेल में भी अवेलेबल है, उन विलास को देखा जाए या इस प्लॉट की कीमत को देखा जाए तो अपनी कीमत के हिसाब से ये लोकेशन जो है वो ज़रूरत से ज़्यादा अच्छी बनती है, क्योंकि एक तरफ आपको बैक साइड वाटर बॉडी और सामने वाले साइड पे आपको खैरी मर्द रेंज का व्यू मिलता है। तो जो कराची और इस्लामाबाद का लेट से जी कोई जॉइंट वेंचर होगा, जेवी होगा, तो वो ये पॉइंट होगा। कराची की तरह यहाँ पे वाटर बॉडी है, समंदर की तरह जैसे कराची में समंदर है वहाँ पहाड़ नहीं होते, तो उस तरह यहाँ पे वाटर बॉडी भी है। और दूसरे इस्लामाबाद में समंदर नहीं होता, पहाड़ होते हैं, वाटर बॉडी नहीं होती, पहाड़ होते हैं। तो ये एक ब्लॉक ऐसा बनता है, ये लामायर का डिस्ट्रिक्ट या स्पेसिफिकली रेजिडेंशियल ब्लॉक के अंदर ये जो हार्मनी पार्क ब्लॉक ऐसा एरिया बनता है कि जहाँ पे मेंबर्स को वो फैसिलिटीज़ मिलती हैं जो आमतौर पे लोग कराची से या दूसरे मेगा सिटी से इस्लामाबाद जैसे एक्सपेक्ट करते हैं। तो ये capital smart city में जिन मेंबर्स की यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है, आने वाले दिनों में आपको बहुत अच्छे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देखने को यहाँ पे नजर आएंगे। राइट now street number three की फुटेज देख रहे हैं। राइट साइड पर जो विलास बन रहे हैं वो जो है पाँच मरला के विलास हैं। और अगर मैं विलास के नंबर्स की बात करूं तो ये विलास जो है स्टार्ट होते हैं फ्रॉम नंबर वन और एंडिंग विला जो इन पे बनता है that is forty five. उसकी बैक साइड वाली जो स्ट्रीट है स्ट्रीट नंबर टू, जिस पे भी पाइलिंग का काम हो रहा है, आ, उस पर देखा जाए तो बैक साइड पे जो विला नंबर स्टार्ट होता है that is sixty nine और एंडिंग जो विला बनता है that is one hundred and twelve. अब ये जो ये विलास बनते हैं यहाँ पे उनके, ये काफ़ी मैं एलिवेशन से वीडियो बना रहा हूँ तो आपको जो स्ट्रक्चर्स नजर आ रहे हैं वो काफ़ी छोटे साइज़ के नजर आ रहे हैं। The reason is कि पूरा ब्लॉक मैंने ट्राई किया कवर करने की कोशिश करूँ और एक्सपेक्टेडली यहाँ पे जो विलास हैं इनके पोजीशन के हवाले से बात की जाती है कि इनका पोजीशन कब तक हैंड ओवर किया जाएगा। तो आने वाले आप कह लें कि पाँच से छः माह के अंदर यहाँ पे जो विलास है उनका पोजीशन मिलना शुरू हो जाएगा। ये नहीं होगा कि सबको एट अ टाइम पोजीशन मिल जाए कि पूरे ब्लॉक के अंदर लेट से जी पाँच सात सौ विलास बन रहे हैं including ground floor, first floor, second floor, क्योंकि जो एक साढ़े तीन मरला का यूनिट होगा वो तीन विलास बनेंगे उस पर, बेस ग्राउंड फर्स्ट और सेकंड। पाँच मरला का एक प्लॉट है तो उस पर तीन यूनिट्स बनेंगे। तो लेट से जी यहाँ पे टोटल कंस्ट्रक्शन हो रही है फॉर एग्जांपल जी दो सौ पे, तो आपको मल्टीप्लाई थ्री कर लें आपको नंबर आ जाएगा। तीन सौ पे हो रही है तो आपको मल्टीप्लाई थ्री कर लें तो उतना आपके पास नंबर आ जाएगा जो विलास की प्रोडक्ट सोसाइटी की तरफ से इस वक्त कंस्ट्रक्ट की जा रही हैं। पीछे आपको स्ट्रीट नंबर एट पे जो विलास हैं वो भी नज़र आ रहे हैं, जिनके अभी सेकंड फ्लोर तक मुकम्मल हो गए, लेकिन उस पर अभी तक जो आ, कह लेंगे प्रॉपर प्लस्तर काम होता है वो होना स्टार्ट नहीं हुआ स्ट्रीट नंबर नाइन पे। और ये विलास जो बनते हैं जिस पे आपको स्ट्रक्चर नज़र आ रहा है ये बनते हैं आपके फोर्टी सेवन, फोर्टी एट और इससे ऑनवर्ड जो हैं नंबर्स, इन पे इस वक्त जो है कंस्ट्रक्शन हो रही है। और अभी आने वाले दिनों में मज़ीद यहाँ पे जब डेवलपमेंट होगी तो मैं ट्राई करूँगा कि उसकी मैं वीकली बेस पे या monthly at least once a video कि वंस अ मंथ इसकी मैं वीडियो बना दूँ, ताकि जिन मेंबर्स की इन्वेस्टमेंट है, मुझे हार्मी पार्क Overseas East और हार्मी पार्क ओवरसीज़ सेंट्रल की बहुत ज़्यादा वो मेंबर्स की तरफ से कॉल्स आती थी कि आप इसकी वीडियो बनाएं। तो ये सिर्फ इसकी वीडियोस में मैं मैप की वीडियो शामिल नहीं कर रहा, सिर्फ क्यों मैंने ऑलरेडी जो स्ट्रीट व्यू है उसकी मैंने सारी वीडियोस बना के उसके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि जिन मेंबर्स की भी यहाँ पे इन्वेस्टमेंट है तो उस लिहाज से एक छोटे से ब्लॉक को मैंने डिवाइड कर दिया पाँच छः सात वीडियो में, जिन भी मेंबर के जहाँ भी इन्वेस्टमेंट हो अपनी इन्वेस्टमेंट का फॉलोअप ले सकते हैं कि ओवरऑल इन्वेस्टमेंट का फॉलोअप क्या बनता है। लोकेशन वाइज मैंने बताया बहुत अच्छी लोकेशन है। नॉर्थ साइड पर इसके आपकी खैरी मर्द रेंज है, ईस्ट साइड पे इसके चहान डैम है, बैक साइड पे साउथ साइड पे इसके लमाई डिस्ट्रिक्ट आता है। और अगर हम वेस्ट साइड की बात करें तो वेस्ट साइड पे Overseas East सेक्टर एम आता है। और ये जो मेन रोड आपको नजर आ रहा है आर वन रोड, इसकी विड्थ है एक सौ अस्सी फुट। इस रोड के साथ डिवाइड करके लेफ्ट साइड पे आपका सेक्टर ई Overseas East आता है, जिसमें पाँच पाँच मरला के ऑलरेडी एरिया में मतलब कंस्ट्रक्शन हो रही है। तो ये सबसे जल्दी आबाद होने वाले जो एरियाज़ होंगे उनमें से एक होगा। उसकी सिंपल सी वजह है क्योंकि इसके अंदर कंपनी की तरफ से ऑलमोस्ट तकरीबन दो ढाई सौ विलाज ऐसे हैं जिन्हें कंस्ट्रक्शन की जा रही है पाँच मरला के सेक्टर ई रोड के राइट साइड पे। और रोड के लेफ्ट साइड पे बात की जाए तो एग्जैक्ट नंबर तो मुझे नहीं पता प्रिसाइसली कितना कंस्ट्रक्शन हो रहा है, बट मैं वो काउंट करवा लूँगा या चेक करवा लूँगा कि कितना नंबर बनता है टोटल। ये बहुत बड़ा नंबर बनता है।
So well viewers, this was it from today. अगर आपको capital smart city या लाहौर स्मार्ट सिटी में बुकिंग वाले कुछ मालूमात चाहिए हो, दिए गए नंबर पर राब्ता करें। इसके साथ साथ हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।